नमस्कार साथियों, मैं रणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार ITI ADDA247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रगण का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं और अभिनंदन भी करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी परीक्षा में लगे होंगे। साथियों जल्दी से आप सभी मित्रगण लाइव आ जाइए। जैसा कि आपको पता था कि आज दिन रविवार है और 10 मार्च है। हमने आपको बताया था कि भैया आपका हम प्रीवियस ईयर का एक पेपर है मेरे पास, उसको सॉल्व करवाएंगे। हालांकि और भी प्रीवियस ईयर के पेपर और भी मेरे पास है, क्योंकि आपको पता है कि अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम होता है तो अलग अलग पेपर होता है। तो आ, ऐसे में ही मेरे पास एक पेपर और था। मैंने कहा कि भैया आप लोगों को आ, एक बार फिर से बता देता हूँ कि भैया आपका किस लेवल का, और मैंने पेपर को देखा है बहुत ही सटीक तरीके से। अगर मैं बात करूँ अगर आपसे सभी साथियों, तो भैया आपका जो एग्ज़ाम है अगर मैं कहूँ तो एकदम हूबहू ऐसे ही आने वाला है। तो जल्दी से आप सभी मित्रगण सेशन से जुड़ जाइएगा और सेशन को शेयर भी कर दीजिएगा और भी प्रतिशत मित्र तक। मैं देख सकता हूँ अभी लाइव सेशन 19 बच्चे लाइव आ चुके हैं। आवाज़ नहीं आ रही क्या? कोई दिक्कत है, कोई समस्या है? आवाज़ नहीं आ रही क्या भाई? हाँ हाँ आ रही आ रही आ रही, ठीक है ठीक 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 ठीक, आ रही आ रही आ रही, ठीक है ठीक है। मैं एक बार चेक कर रहा था खाली, क्यों मुझे यहाँ कमेंट सेशन नहीं दिख रहा है। मुझे एक बार कमेंट सेशन के लिए बोलना पड़ेगा। नहीं नहीं सही सही, ओके है ओके है, डन है। मैं एक बार यहाँ से रिफ्रेश कर देता हूँ, मे भी हो सकता है कि आ जा आवाज़। कर दिया है मैंने, लेकिन फिर भी अभी कमेंट सेशन नहीं आया है। मैं अपनी टीम को बुलाना चाहूँगा एक बार वो कमेंट सेशन को दिखा दे मुझे। एक मिनट रुके दीजिएगा, एक मिनट। चलिए आ जाइए सर, हमारे आ चुके हैं, अभी कमेंट मिल जाएगा। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं, तब तक सर आपका कमेंट लगा देंगे क्योंकि ITI ADDA. चलिए भैया तो आ जाइए। ये अड्डा का एप्लीकेशन है, अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर एक ज़बरदस्त फीचर मिलता है। सब कुछ आपको प्रीवियस मटेरियल है, करंट अफेयर है, जॉब अलर्ट, हर चीज़ आपको एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ मिलेगा मेरे प्यारे साथियों। आइए माँ से आशीर्वाद लेते हैं। माँ से आशीर्वाद लेकर ही क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इनके बिना सब कुछ अधूरा है। और माँ की कृपा हो कि 2000 सीट में आप जितने भी भाई मुझसे जुड़ते हैं, मुझे देखते हैं।
आप सभी का सिलेक्शन हो जाए। हम यही चाहते हैं कि भैया आपका 2000 जो भी हमारे बच्चे और बच्चियां हैं, जो भी हमको लाइव सेशन से देखते हैं या फिर क्लास के बाद में देखते हैं, उन सभी का सिलेक्शन हो जाए और हम उसी लेवल का उसी कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ाई पढ़ाएंगे। वादा है आपसे कि आपके आपके मंजिल तक पहुंचाने का काम करेंगे। साथियों, Bihar state power holding corporation limited की अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं तो कुल पद छब्बीस सौ दस है, जिसमें से आप देख सकते हैं कि 200 प्लस आवर्स आपके लाइव क्लासेज है, लेटेस्ट पैटर्न पे है, सारा चीज़ें महज मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये में आपको दिया जा रहा है, सात सौ रुपये में आपको दिया जा रहा है। आप एक कूपन कोड जरूर लगाइएगा वाई आठ सौ पैंतीस। जब भी इसको आप उसको परचेज करने का प्रयास करिएगा तो आप लोगों से मेरा एक निहोरा है, रिक्वेस्ट है कि भैया आप एक कूपन कोड जरूर लगाइएगा। जैसे आप लाइव कूपन कोड मांगेगा वहाँ पर वाई आठ सौ पैंतीस इसको जरूर लगाइए। इसको लगाने से क्या होगा कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। लगभग ये प्राइस आपको लगभग छः सौ सात रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा। तो इससे सस्ता कहीं और कहीं नहीं मेरे प्यारे साथियों। आइए अब आगे बढ़ते हैं। और ये हाँ, ये क्लास आपकी चौदह मार्च से स्टार्टिंग हो जाएगी, चौदह मार्च से आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी क्लास को। आइए आपके स्क्रीन पर पहला सवाल दिख रहा होगा और आराम से उत्तर दीजिएगा। देखिए मैंने एक चीज़ और नोटिस किया है, लगभग पचास क्वेश्चन मैंने देखा और मेरे पास पचास क्वेश्चन में मैंने इस जो सीरीज को बनाया है लगभग छियालीस से सैंतालीस क्वेश्चन हमने रखा है। एक कॉलम वाला बड़ा सा क्वेश्चन था, वो टाइपिंग जो हमारे थे वो उनसे हो नहीं रहा था, तो हमने कहा चलो भाई कोई बात नहीं, स्किप कर देते हैं। मैंने एक चीज़ नोटिस किया है मेरे प्यारे साथियों कि एक लेवल का पेपर है। अगर मैं देखूँ बिहार का तो एक लेवल का पेपर है, ऐसे नहीं है कि बस आप आए और दस से बारह नंबर जो थे वो नॉर्मली थे, नॉर्मल क्वेश्चन के थे। बाकी हर जगह से जितना उन्होंने सिलेबस दिया है हर जगह से उन्होंने एग्जाम पैटर्न पे सवाल उन्होंने पूछा है, लाजवाब सवाल पूछा है, एक लेवल का सवाल पूछा है। तो कंपटीशन भी अच्छा होने वाला है और आपके पास दो महीने का टाइमिंग है। और ये ज़रूरी होता है कि एक बार पेपर को देखना कि किस लेवल का पेपर आ रहा है, क्योंकि हमको फिर इसी बेस पे आगे का जो भी हम प्रीवियस पेपर लाएंगे, जो भी सेटलमेंट मतलब जो भी चीज़ को आपको ला कर दिखाएंगे, तो भाई इसी बेस पे तो हमको भी चलना है। इससे बल्कि ये ये अगर एक कदम है तो हमको दो कदम आगे बढ़ना पड़ेगा, तब जाकर हमको सफलता मिलेगी। अब देखिए सवाल इन्होंने कहा है, अब ये ये अगर मैं बात करूँ आपसे तो ये आपका है थ्री फेज इंडक्शन मोटर का, और थ्री फेज इंडक्शन मोटर से न्यूमेरिकल का सवाल आया हुआ है। इन्होंने कहा कि एक छः पोल है और तीन phase star connector induction motor है, छः सौ वोल्ट है, पचास हर्ट्ज पर चलता है। अब ध्यान से मेरी बातों को समझना। सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि दो दो पोल, चार पोल, छः पोल, आठ पोल और आपके ऐसे ही पोलों की संख्या बढ़ती हुई जाती है। तो जो दो पोल होता है, अगर मैं बात करूँ अगर आपसे जनरली दो पोल की अगर मैं बात करूँ और दो पोल अगर आपके हैं और कितने पे है, फिफ्टी हर्ट्ज पे है, तो आपको याद रखना होगा कि दो पोल और 50 हर्ट्ज पे अगर हम निकालते हैं आरपीएम जो गति होती है वो होती है हमेशा याद रखिएगा 3000 आरपीएम होती है। कैसे निकालते हैं तो भैया ये फार्मूला है, इसको जरूर आप लोग रखे रहिए अपने पास, जब चाहे तब आप लगा सकते हैं इस फार्मूला के अनुसार लगा के देखिएगा। आपको इस चीज़ को याद रखना होगा कि एन एस बराबर होता है एक सौ बीस एफ अपान पी। एफ क्या है, फ्रीक्वेंसी है, पी क्या है, पोल।
तो इसको भी आप साइड में जहां भी नोट्स बना रहे हो और इसका एक जो नोट्स बनाइए, क्योंकि आपको इसी लेवल पे पढ़ना है। और जितने भी कंटेंट आपको कहीं भी यूट्यूब पे कहीं भी कहीं भी किसी जगह मिल रहा है, अगर इसी लेवल का इसी टाइप का मिल रहा है तभी आप करिएगा, क्योंकि अभी आपके पास और जल्दीबाजी में जल्दीबाजी में कहीं भी किसी भी संस्था से अपने आपके आपका भविष्य है ना, तो ये नहीं कि जल्दीबाजी में आकर किसी से भी कोर्स को परचेज कर लीजिएगा, इसका ध्यान दीजिएगा। क्योंकि भैया देखो, आपने जल्दीबाजी में कोर्स को परचेज कर लिया, क्वालिटी ऑफ कंटेंट आपको मिला नहीं, आप पढ़ते गए पढ़ते गए। होता क्या है कि भाई कभी कभी ऐसा होता है कि हम पढ़ते बहुत हैं लेकिन हमारा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, या तो फिर आप गलत कंटेंट को पढ़ रहे हैं जो आपके एग्जाम में लड़ नहीं रहा है। तो सबसे पहले आप उन चीज़ों को भली भांति समझिए, क्योंकि आपके पास अभी टाइम है। अभी आज 10 मार्च है, 10 मार्च से लेकर 10 अप्रैल तक वही फॉर्म भरा जाएगा। अभी मतलब एक महीने का फॉर्म है, तो अभी बहुत टाइम है। तो पहले आप देख लीजिए कि कहाँ पर आपको अच्छा कंटेंट मिल रहा है, उसके बाद आपका डिसीजन खुद का होना चाहिए कि हम कहाँ से पढ़ें। ठीक है, इसमें किसी की राय की नहीं है कि फलाने वहाँ से पढ़ रहे हैं तो हम भी वहाँ से पढ़े। आप अपने आप को जांचिए, आप अपने को परखिए, उसके बाद अपना फैसला लीजिएगा। ठीक है, अब सुनो मेरी बात को। अब दो पोल है पचास हर्ट्ज है, तो हमने कहा भैया कि पचास हर्ट्ज जब आता है, अब अब अगर यही सवाल होता सिक्सटी हर्ट्ज पे तो ये हमारा आरपीएम छत्तीस हो जाता, यानी छत्तीस निकल जाता। लेकिन ये क्या है कि भैया चूंकि भारत की जो फ्रीक्वेंसी है वो फिफ्टी हर्ट्ज मानी गई है, तो फिफ्टी हर्ट्ज हमारी मानी गई, तो इसलिए हम फिफ्टी हर्ट्ज पे हमारा मान निकल जाता है भैया तीन हज़ार आरपीएम। तो ऐसे ही अगर चार पोल की पूछता एग्जामिनर तो हम कहते भैया पंद्रह सौ आरपीएम। अब इसने कहा छह पोल, इसने कहा कहा छह पोल, इसने कहा मेरे प्यारे साथियों कि भैया छह पोल, तो छह पोल पचास हर्ट्ज पे, छह पोल छह पोल पचास हर्ट्ज कितना, सिक्स पोल फिफ्टी हर्ट्ज पे अगर मैं बात करूं अगर आपसे, तो भैया ये होता है आपका एक हजार आरपीएम। कितना होता है, एक हजार आरपीएम होता है। बताओ सहमत हो ना, सहमत हो ना? बिल्कुल गुरुजी एकदम सही है। अब आगे आ जाओ। इसने कहा मेरे प्यारे साथियों कि इसमें प्रति फेज 0.04 ओम का रोटर प्रतिरोध है और प्रति फेज 0.5 ओम का स्टैंड स्टील प्रतिघात है, यानी कि भैया स्टैंड स्टील समझ रहे हैं ना, रुका हुआ है। फिर आगे कहा मोटर का वह गति क्या है जिस पर टार्क अधिकतम होता। अब देखो टार्क का मैक्सिमम गति के लिए अगर मैं बात करूं अगर आपसे फार्मूला, तो मैक्सिमम गति के लिए जो हमारा फार्मूला होता है टार्क का, अगर आपको अधिकतम अगर आपको गति टार्क चाहिए तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर में हमने आपको पढ़ाया है कि आपको तो यहाँ नहीं पढ़ाया लेकिन मैं पिछली क्लास में पढ़ाया हूँ, S into X into two होता है, यानी कि क्या हो गया रोटर का प्रतिरोध और ये रोटर का प्रतिघात और यहाँ पर आपका स्लिप हो गया। ठीक है, अब अब इस यस को इधर करेंगे, are to भाई साहब को इधर करेंगे, एक्स टू भाई साहब को नीचे करेंगे और हम हर मान को जो जो उन्होंने लिखा है आप खुद देख सकते हैं। देखो देखो ध्यान से देखो, इसमें प्रति फेज यहाँ पर देखिए, इसमें प्रति फेज 0.04 ओम का रोटर प्रतिरोध है, तो यानी कि रोटर प्रतिरोध का मान तो एग्जामिनर साहब ने दे दिया। फिर आगे आइए और आगे कह रहा है कि आगे कह रहा है प्रति फेज स्टैंड स्टील प्रतिघात है। देखो प्रतिघात मतलब यहाँ पर भी मान रखा है, यानी कि अगर हम यस को उधर करते हैं और are to वाला मान एक्स टू करते हैं तो हमारा उत्तर मिल जाएगा। कैसे मिलेगा देखो देखो, अब हमने यस को इधर किया, भाई साहब यस साहब इधर आ जाए, अब हमने कहा कि भाई are to कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, are to ऊपर गया और एक्स टू नीचे आया। अब are to की जगह क्या है भैया, यहाँ पर खुद लिखा हुआ, पढ़िए आप खुद देखिए ध्यान से, तो 0.04 लिखा हुआ है। एक्स टू का मान कितना दिया मेरे प्यारे साथियों, तो एक्स टू का मान दिया है 0.5 दिया है, 0.5 दिया है। अब आपको स्लिप ज्ञात करना है, जब स्लिप ज्ञात करना होता है तो आपको पता होना चाहिए कि स्लिप का जो मान होता है वो किसमें होता है, प्रतिशत में होता है। तो हम एक काम करते हैं, जब प्रतिशत में निकालना होता है तो हम क्या कर देते हैं, साइड में गुणा कर देते हैं, यानी कि यहाँ पर हम क्या कर देंगे, हंड्रेड से गुणा कर देंगे, क्योंकि हमको स्लिप निकालना है मेरे प्यारे साथियों, ठीक है। अब देखो ध्यान से, नीचे दशमलव पाँच है, क्या है, नीचे दशमलव पाँच है। अब दशमलव पाँच है तो अब अब खुद सोचो कि भाई 0.5 है, इसको हटाना है, दशमलव को हमको हटाना है, कैसे हटाएंगे, तो एक काम करते हैं, इस दशमलव को नीचे यहाँ पर हटाने के लिए हम इसको हटा देते हैं। जैसे इसको काटते हैं तो ये इसके जगह नीचे क्या जाएगा हमारा 10 हो जाएगा। अब ये 10 चला जाएगा इसके पास, जब इसके पास जाएगा तो कितना जाएगा हमारा हजार हो जाएगा, यानी कि इसका रोल खत्म, इसका रोल हमारा खत्म। अब हमारी संख्या क्या बच गई, यहाँ पांच हुआ, यहाँ पर हजार हुआ। अब इसको डिवाइड करते हैं, तो भैया इसको डिवाइड करेंगे तो यानी कि जीरो फाइव, ठीक है, दशमलव हमने हटा दिया, दशमलव हटाने की वजह से हमने जीरो यहाँ बढ़ा दिया ऊपर। अब हमने किसको डिवाइड किया, तो पांच दूना दस, पांच दूना दस और ये दो सौ। अब दो सौ का गुणा क्या करेंगे, जीरो पॉइंट जीरो फोर में करेंगे। आयु देखो जीरो पॉइंट जीरो फोर गुणे दो सौ करेंगे, और जब इसका हम गुणा करेंगे दो चौको आठ, यानी कि लगभग आपको जो प्रतिशत स्लिप का मान मिलेगा कितना मिलेगा, आठ प्रतिशत मिल गया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? थोड़ा सा सवाल लंबा है, लेकिन अगर एक बार आप समझ जाओगे, वाली बार एक बार अगर आप समझ जाओगे तो मुश्किल से ये एक मिनट लगेगा, बहुत तेजी से अगर आप करोगे तो। आराम से सवाल को पढ़ना। हमने क्या किया कि दो पोल पे पचास हर्ट्ज निकाला, फिर हमको पता होना चाहिए क्या सूत्र, सूत्र जरूर याद रखिएगा, सूत्र पता होना चाहिए कि भैया रोटर प्रतिघात का अधिकतम जब होता है जब are to बराबर क्या होता है, स्लिप इंटू एक्स इंटू मतलब टू होता है। अब हमने स्लिप का मान यहाँ लिखा, are to पर एक्स टू लिखा, जीरो पॉइंट जीरो फोर लिखा, जीरो पॉइंट फाइव लिखा, गुणे हजार हमने कहाँ से कर दिया, क्योंकि आपको पता है कि हमने स्लिप की बात किया था प्रतिशत में, तो भैया सौ से गुणा किया, दशमलव हटाया, तो उसकी वजह से हमने जीरो बढ़ा दिया। ये आपको आना चाहिए यार, इतना तो आपको करना पड़ेगा, तभी तो आपको सिलेक्शन होगा भैया, ऐसे नहीं आपको चालीस हजार रुपया मिलेगा मंथली का, ठीक है। अब हमको मिल गया कितना, आठ परसेंट मिला। कोई उत्तर है क्या गुरुजी? नहीं। क्यों? क्योंकि भैया ये जो मान हमको मिला है अभी हमको स्लिप मिला है। अब हमको क्या है कि छह पोल पे हमने कितना निकाला है, आपको बताया कितना, छह पोल पे पचास हर्ट्ज पे एक हजार आरपीएम। अब इस एक हजार आरपीएम पर क्या करो मेरे प्यारे साथी, आठ परसेंट निकाल दो। आ जाओ, एक हजार गुणे आठ प्रतिशत है, स्लिप का आठ परसेंट है, तो प्रतिशत का मतलब सौ कर दो। लो भैया डिवाइडेशन करो, ये कटा ये कटा ये कटा, दस उठे अस्सी। अब देखो अस्सी हुआ, यानी कि हमको अब मान कितना मिल गया, अस्सी मिला। अब इस अस्सी का छह पोल पे जो एक हजार आरपीएम दिया था, यानी एक हजार आरपीएम में से अस्सी घटा दो मेरे प्यारे साथियों, नौ सौ बीस मिल जाएगा। और यही हमारी गति वो जानना चाहता था एग्जामिनर, और ये रहा आपका उत्तर ऑप्शन नंबर सी। बताओ भाई किसको समझ में आ गया?
किसको समझ में आ गया बताओ। आप टेलीग्राम पीडीएफ भेज दीजिएगा, बिल्कुल इसका तो जरूर भेजूंगा पीडीएफ भाई, स्वाभाविक है। ग्रुप में भी हमारे कई बच्चे जुड़े हुए हैं, ग्रुप में भी इसको क्वेश्चन को भेजूंगा, ठीक है। आ गया समझ में ना, कैसे निकालना है, कैसे निकालना निकल जाएगा ना। दोबारा अगर इस टाइप का सवाल दिया, इस बार पेपर 2024 में इस टाइप का सवाल दिया, तो हर एक बच्चा जो मुझसे जुड़ा है, देख रहा है, चाहे लाइव देख रहा है चाहे वो बाद में देखेगा, भैया आपको इसको करना है और इसी तरीके से आप करिएगा, फटाफट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, उम्मीद करते हैं कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, इसमें कोई शक नहीं। थोड़ा सा लंबा इसलिए लिया, क्यों? क्योंकि एक बार आपको समझा दूंगा, हालांकि हमारे पास तो नब्बे मिनट का टाइम है, पचास क्वेश्चन है, तो भैया आप भी जानते हैं बहुत तेजी से करना होता है, लेकिन अभी तो हमारे पास टाइम है ना। चाहता तो मैं इसको पचास में मतलब जल्दी से खत्म करके ऐसा होगा ऐसा होगा काट के खत्म कर देता, लेकिन नहीं, एक बार आपको दिमाग में बैठाना जरूरी है। एक बार अगर आपके दिमाग में बैठ गया इस टाइप का सवाल और आपने इसको नोट कर लिया, दोबारा जैसे ही सवाल इस तरह का दिखेगा आप उसको तुरंत ऐसे उड़ा दोगे, ठीक है। चलो आ जाओ। एक सौ वाट है, दो सौ बीस वोल्ट इलेक्ट्रिक हीटर का प्रतिरोध क्या होगा भैया? अभी और हमने कई दफा इसको पढ़ा भी है, आपने भी पढ़ा होगा इस सवाल को। तो कुछ नहीं करते मेरे प्यारे साथी, प्रतिरोध पूछा है तो प्रतिरोध के लिए भैया आर बराबर हम क्या लिखते हैं, हमारा बी स्क्वायर, यानी बी स्क्वायर बटा पी, यानी बी क्या है वोल्टेज, पी क्या है पावर। बस वोल्टेज का मान कितना दिया इसने, दो सौ बीस दिया, दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस कर दो मेरे प्यारे साथियों, पावर का मान आपको हजार मिला है, कितना मिला है, हजार मिला है। अब इसको जीरो से जीरो से, इसको जीरो से जीरो से, अब बाईस का बाईस से गुणा करोगे कितना आएगा, चार सौ चौरासी आएगा। चौरासी में दस से भाग डिवाइड करोगे तो भैया कितना मान मिलेगा हमको, अड़तालीस पॉइंट फोर मिलेगा। लो भैया लग गया है ना आसान सवाल। दोबारा आएगा इस सवाल, लग जाएगा ना लग जाएगा, बिल्कुल लग जाएगा। मजा आ रहा होगा तो लाइक जरूर करिएगा और और भी भाइयों तक पहुंचाने का काम करिएगा, क्योंकि कुछ भाई हमारे अभी भी दूर हैं। थोड़ा सा लेवल देख लें कि इस टाइप का सवाल आता है तभी मजा आएगा। बहुत बढ़िया, कुछ बच्चों का आ भी रहा है। नो बाइक है एक्समार साहब, एक्समार साहब तो मैं तो देखा रात को भी हमारे किसी संस्था पे थे, रात को A P P C L T G two की वैकेंसी निकलवा रहे थे एक्समार साहब हैं। और दिव्या बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सबका उत्तर यार। हमारे बच्चे आ गए जाते हैं भाई, चाहे हम छः बजे पढ़ाएं चाहे कितने बजे पढ़ाएं, बच्चा आ जाता है। <laughs> ठीक है, आ जाओ। सवाल क्या अगला बेटा आपसे कि विद्युत कार्य के लिए समान विधि निर्देशन सी पी डब्ल्यू डी दो हज़ार तेरह के अनुसार इलेक्ट्रिक मोटर के लिए आवश्यक कौन सा इंसुलेशन की वर्ग अधिकतम परिचालन तापमान एक सौ पाँच डिग्री सेल्सियस होता है। सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट के संक्षेप में सी पी डब्ल्यू डी लिखा गया। देखो भैया ये इंसुलेशन है और लगभग छः से सात होते हैं आई थिंक, मुझे लगता है। एक आपका अगर मैं बात करूँ आपसे तो ये एक होता है हमारा वाई, एक होता है ए, एक होता है हमारा बी, एक होता है हमारा, अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो बी के बाद वाई ए बी, ई भी होता है I think. ई के अलावा अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो डी भी होता है, डी के अलावा मैं बात करूँ तो एफ भी होता है, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो सी भी होता है और एच। कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, हाँ सात होते हैं। तो ये आपका इंसुलेशन का वर्गीकरण बांटा हुआ है, सबका अलग अलग टेम्परेचर बांटा गया है। जैसे वाई की अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे साथियों तो ये भैया नब्बे डिग्री होता है, ए की मैं बात करूं तो एक सौ पाँच डिग्री होता है, बी की मैं बात करूं तो भैया एक सौ तीस डिग्री होता है, ई की बात करूं तो एक सौ बीस डिग्री होता है, डी की मैं बात करूं अगर आपसे तो भैया अगर मैं डी की बात करूं तो डी की जगह अगर मैं बात करूं तो हो सकता है मैं भी डी की जगह एच भी मिलता है, तो डी की जगह आप एच करो, है ना, डी को हटा दो, कुछ जगह डी होता है लेकिन डी को हटा दो, है ना, एच रखो यहाँ पर, कितना हो जाएगा भैया आपका एच हो जाएगा, कितना हो जाएगा एच हो जाएगा, ठीक है। और एच तो नीचे में लिखा था, कोई तो मिसिंग है, वाई ए बी ई सी लिखा हूँ, सी भी लिखा हूँ, डी भी होता है क्या, डी को तो नहीं मैं जानता, हाँ डी को नहीं जानता, वाई ए बी ठीक है ई और एफ सी एच, ठीक है सी एच। I think लग रहा मुझे कि आ, चलो आ जाओ, रुको या, या एच की तरफ आ जाइए, चलो रुक जाओ, एच को हटा देता है, छः ही करो, छः ही करो, छः लिखो आप, छः लिखो, छोड़ो हटाओ उधर आओ भैया। एफ की जगह क्या हो जाएगा एक सौ पचपन हो जाएगा, ठीक है। सी की जगह मतलब एच की जगह एक सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। इधर आ जाओ भैया सी की तरफ, तो भैया एक सौ अस्सी से ऊपर, यानी अगर मैं बात करूं तो दो सौ से मान के चलो डिग्री से ले सेंटीग्रेड से लेकर कहां तक दो सौ तीस मान लो या दो सौ पचास मान लो, ठीक है, इतना होता अलग अलग। अब देखो ध्यान से, अब देखो ध्यान से अगर आप यहाँ पे तो भैया एक सौ पाँच डिग्री लिखा है, कितना लिखा है एक सौ पाँच, तो एक सौ पाँच किस में आता है, अभी आपने देखा यहाँ पर कि क्लास ए वाले में आता है, बस इतना ही था, बस सवाल इन्होंने बड़ा किया है, लेकिन अगर आप पढ़े रहोगे डाटा को तो फिर आपसे कंफ्यूजन कैसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, है ना। नब्बे, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पचपन, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है स्मार्ट साहब, बहुत अच्छी बात है। हाँ हाँ चलो इतना ही होता है, हाँ तो इतना ही करो, इतना करो। लेकिन मैंने आ, के में था किताब में, मैंने आईटीआई का एक सब्जेक्ट किताब था उसमें देखा था क्लास डी भी रखा था उन्होंने, तो मुझे वही क्लास डी का दिमाग में आ गया उस टाइम, ठीक है। हाँ चलो आ जाओ। सेलेंट पोल रोटर की पहचान कैसे करते हैं, देखो भैया हमारा अल्टरनेटर होता है ना, अल्टरनेटर में दो प्रकार के पोल होते हैं, एक होता है सिलेंट्रिकल, एक होता है सेलिएंट। अब सिलेंट्रिकल जो होता है जिसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है और सेलिएंट जो होता है जिसकी स्पीड बहुत कम होती है। तो जब स्पीड कम होगी तो स्वाभाविक है कि उसका अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो भैया उसका जो आ, कहते हैं ना कि डायमीटर, व्यास, तो अब यहाँ पर ये व्यास के बारे में पूछ रहा है भाई किसका कौन सा होगा। तो सेलिएंट पोल रोटर है तो भैया आपको बता दूं पंद्रह सौ आरपीएम पे चलता है ये, मैक्सिमम मैक्सिमम बता रहा हूँ इसकी स्पीड पंद्रह सौ आरपीएम पे चलता है। और सिलेंड्रिकल जो होता है वो चलता है आपका तीन हज़ार आरपीएम पे जो मैक्सिमम होता है। तो अब इसने कहा कि भाई सेलिएंट पोल के लिए तो बड़ा व्यास होगा, और जब बड़ा व्यास होगा तो उसकी जो अच्छी लंबाई होगी वो क्या होगी, कम होगी। तो देखो कौन सा आपका उत्तर होगा। देखो भैया ऑप्शन नंबर सी मुझे लग रहा है यही सही होगा। देखता हूँ कौन कौन बता बताता है। अरे वाह, और हाँ नंबर से, जैसे नो बाई को नंबर दे रहे हैं, ऐसे लवकुश जी आप जो भी हमारे भाई हैं आप लोग नंबर से उत्तर दीजिए तो बड़ा अच्छा लगेगा कि बड़ा व्यास और छोटी अच्छी लंबाई, भैया इसको नंबर से बताइए, ठीक है, नंबर से बताएंगे ज़्यादा अच्छा लगेगा।
ठीक है। हाँ, तो अगर आपसे यही क्वेश्चन पूछता, क्या पूछता मेरे प्यारे, अगर आपसे पूछता कि भैया सिलेंड्रिकल वाला बता दीजिए क्या होगा, तो भैया हमारा छोटा व्यास और बड़ी, यानी ये सिलेंड्रिकल के लिए, तो दोनों चीज लिख लीजिएगा जहां पे आप लिख रहे होंगे। सिलेंड्रिकल की अगर मैं बात करूं अगर आपसे, जिसे बोलते हैं हिंदी में बेलनाकार, क्या बोलते हैं मेरे प्यारे साथियों, बेलनाकार। तो बेलनाकार रोटर जो होता है उसमें हमारा ये होता है, ठीक है, बेलनाकार वाले में ये हो जाएगा, ठीक है। चलो, स्थिर लोड और स्थिर और टर्मिनल वोल्टेज के साथ एक सिंक्रोनस मोटर का we curves, आप बताओ हमने बताया था we curves होता है, एक होता है उल्टा we curves, तो इसने we curves के बारे में पूछा है, क्या पूछा है, we curves का सेट किसके बीच संबंध दिखाने के लिए होता है, तो भैया जो हमारा आर्मेचर करंट होता है, यानी जो हमारा आर्मेचर जो करंट होता है, अगर मैं बात करूँ अगर आपसे आर्मेचर धारा यानी कि आर्मेचर करंट की मैं बात करूं, और जो हमारा फील्ड करंट धारा होता है यानी I F, I F और आर्मेचर करंट है ना भैया, आर्मेचर करंट की मैं बात करूं अगर आपसे, तो इसका और हमारा फील्ड करंट, तो IF और आर्मेचर करंट के बीच में जो खींचा जाता है वो होता है। तो भैया कौन सा ऑप्शन, ये ऑप्शन नंबर ए पे छुपा हुआ है, है ना, ठीक है, आर्मेचर करंट और फील्ड करंट के बीच में खींचा जाता है, ठीक है। हाँ भैया अल्टरनेटर जरूर पढ़िएगा, और देखो मैंने अल्टरनेटर पढ़ाया भी है, ठीक है। हाँ, आर्मेचर करंट और फील्ड करंट के बीच में, बहुत बढ़िया, एक्स मार्क्स आप सबका उत्तर आ रहा है यार, सब लोग एकदम जान लीजिए कि दिल से मेहनत करो, इस बार सिलेक्शन लेकर रहना है, है ना। 2000 पोस्ट हमारे लिए बनी हुई है, हमारे और आपकी जो मेहनत हम लोग करेंगे उस मेहनत के लिए बनी हुई ये पोस्ट है, ठीक है। <clears throat> हाँ, ये सब डाटा ऐसे हैं कि आपको याद करना पड़ेगा। अगर यही सवाल कहता, अगर जैसे इसने कहा we curves, अगर कहता इन्वर्टेड we curves यानी कि उल्टा we curves, क्या करता, मतलब ये जो we curves बना है अगर लिख देता यहाँ पर इन्वर्टेड, इन्वर्टेड, इसका मतलब इसी वी के ऊपर ऐसे से लगा देता, इसका मतलब हो गया कि उल्टा we curve. Same सवाल ही होता तो बन जाता हमारा सवाल, क्या हो जाता मेरे प्यारे साथियों, जो पावर फैक्टर होता है यानी कि जो शक्ति गुणांक होता है पीएफ और किसके बीच में, और हमारा फील्ड करंट यानी आईएफ, आईएफ के बीच में खींचा, खींचा जाता है। ये सब चीजें हैं और जानते हैं ये सब सब आपको बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ मैं बताऊंगा, कहां पर, एप्लीकेशन पर एक एक लाइन लिखवाऊंगा, जिस तरह से हमने एक अच्छा सा कंटेंट आपको PGCIL के एग्जाम में दिया था कि भैया यूट्यूब से नहीं लड़ा, लेकिन हमारा बच्चा जो पढ़ा एप्लीकेशन पे वो निराश नहीं हुआ, कहा गुरुजी बहुत अच्छा लगा, कंटेंट आपके बेहतरीन लड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं, और ऐसे ही लड़ाया जाएगा इस बार भी बिहार में भी, अपना झंडा गाड़ कर ही रखा जाएगा, इसका उम्मीद आप जरूर रखे रहिए। बस आपको मेहनत करना है और लाएंगे कंटेंट, हम ढूंढ ढूंढ कर हम लाएंगे, बस आपको मेहनत करना है। तो भैया इसका उत्तर हो गया ना कि अगर पावर फैक्टर तो ऑप्शन दिया ही नहीं है, तो आप जानते रहो कि अगर इन्वर्टर कहेगा आपसे, इन्वर्टर बी कर्व के बीच में पूछेगा तो पावर फैक्टर और फील्ड करंट के बीच में, दोनों चीज को याद रखिएगा, भूलिएगा मत, ये सब जहां भी हो लिख, लिख लीजिए आप। सर मैं आपका क्लास पहली बार ज्वाइन किया हूँ मेरे फ्रेंड के रेफरेंस से। अरे भैया भैया सरफराज इंडस्ट्रियल जी बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आपके फ्रेंड को भी और आपको भी, ठीक है। <clears throat> हाँ देखिए क्लास ज्वाइन करने बहादुरी नहीं है, हमारा उद्देश्य है केवल आपकी ज्वाइनिंग लेटर।
आप पढ़ो, दिल से पढ़ो, मेहनत से पढ़ो, ज्वाइनिंग ले लो, बस मुझे ये है, मेहनत करो, लगातार मेहनत करो जब तक कि पेपर ना हो जाए, ठीक है। अपने आप को एक गुफा में बंद करो, ठीक है। हाँ, बिजली घरों में रिएक्टिव पावर, अब रिएक्टिव मतलब मतलब अगर आपको बता दूं तो रिएक्टिव पावर नियंत्रण के लिए कौन सा, तो रिएक्टिव अगर आपने पढ़ा होगा कि भैया एक होता है एक्टिव पावर, एक होता है अपरेंट पावर, एक होता है रिएक्टिव पावर। तो एक्टिव पावर की अगर जब बात आती है <clears throat> तो भैया आपको पता है कि जिसे वास्तविक शक्ति बोलते हैं, एक होता है भैया अपरेंट पावर, जिसे बोलते हैं क्या मेरे प्यारे साथियों, इसको बोलते हैं जो हमारा ट्रांसफार्मर वाला, ये हमारा कौन सा होता है जनरेटर वाला, किलोवाट वाला, ठीक है। ये किस में हो जाता है भैया आपका अपरेंट पावर, तो भैया एक बी ए में यानी वोल्ट एम्पियर या फिर के वी ए में, यानी जो हमारा चलता है कौन सा जनरेटर और हमारा ट्रांसफार्मर, और हमारा एक रिएक्टिव पावर भाई साहब आ जाते हैं, कौन से जाते हैं भैया रिएक्टिव पावर। और रिएक्टिव पावर की जब बात आती है तो वी आई साइन फाइव होता है और ये मापा जाता है के वी ए आर में। और ये कौन सा हो जाएगा भैया, रिएक्टिव पावर के बाद जब भी आएगी तो हमारा जो सिंक्रोनस मोटर होता है ओवर एक्साइटेड होने के बाद रिएक्टिव पावर की तरह क्या व्यवहार करता है, और उस समय जो इसकी मापन हम लोग करते हैं किसमें करते हैं, के वी आर में करते हैं। तो उत्तर कर दो रिएक्टिव पावर, आ गया है ना, मजा आ रहा है ना। हाँ, कोई इंडक्शन मोटर के बारे में कुछ बताए मेरे को, मतलब क्या हुआ, कोई दिक्कत? हाँ चलो आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों। अच्छा लग रहा होगा तो जरूर आप अपने साथियों तक, दोस्तों तक, बहन तक जरूर पहुंचाइएगा। और सबसे अच्छा बता दूं कि भैया बिहार के अगर आपकी कोई भी दोस्त हो या फिर अगर आपके घर की कोई सिस्टर हो जो <clears throat> Electrician से उन्होंने किया है, तो भैया मैं बता दूंगा आपको कि लड़कियों के लिए तो बहुत बिग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि भैया उनकी <clears throat> सीट अलग फिक्स है। तो अगर आप में के में से कोई भी अगर हो तो भैया आप उनको बस बोलो कि केवल केवल अरुण सर की क्लास को देखें, आप भी देखो, ऐसा नहीं है, वो देख ले, बस केवल क्लास को देख ले, सुन ले, बातों को केवल समझ ले, भैया बता दे रहा हूं कि भैया उनका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि उनके लिए तो बहुत ही अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। हाँ आ, सर इसरो में चौंसठ है, कोई उम्मीद? शिवेंद्र श्रीवास्तव जी ऐसे हम नहीं बता पाएंगे, पेपर देखते, पेपर देने देने के बाद ही बताएंगे। हमने तो इसरो का कोई क्लास नहीं चलाया, लेकिन फिर भी आपने अच्छा स्कोर किया है, तो आपको तो लगातार काफ़ी दिनों से आप सिर्फ जुड़े भी हमसे हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और बड़ा अच्छा लगता है कि जब आप लोग अपनी बातों को शेयर मुझसे करते हैं कि सर हमारा इतना नंबर है, फला हमारा इतना नंबर है, तो मुझे अच्छा लगता है कि कम से कम आप मुझे उस लायक समझते हो कि भाई कि सर के सामने इस चीज़ को हम लोग रखें, ठीक है, बहुत अच्छा लगता है। टेक भाई मस्त भाई, टेक टेक्निकल का तो उनका सिलेक्शन हो ही गया। आइए एक सर्किट ब्रेकर क्या है, अब देखो भैया सर्किट ब्रेकर से भी क्वेश्चन आएगा निश्चित है, क्योंकि सर्किट ब्रेकर का भी पेपर आप जितना सिलेबस दिया है उसमें सब जगह से ही आएगा। अब सर्किट ब्रेकर जो करता क्या है मेरे प्यारे साथियों, तो भैया ये क्या करता है कि एक तरह से अगर मैं बात करूँ और आपसे, तो ये ऑन और ऑफ करता है, यानी कि अगर मैं बात करूँ आपसे तो ये आपको सर्किट ब्रेकर ऑन ऑफ वाला जैसे स्विच होता है ना, जैसे स्विच हमारा होता है ऑन और ऑफ, यानी क्लोज और ओपन करना, बंद करना, तो ऐसे ये आता है circuit breaker current interrupting device में आता है, यानी कि धारा को रोकने का काम करता है। तो भैया ये आता है आपका करंट इंटरप्टिंग डिवाइस में आता है। इस चीज़ का जरा सा आप ध्यान देना मेरे प्यारे साथियों, है ना, करंट इंटरप्टिंग डिवाइस में आता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं तो धारा में जो बाधा उत्पन्न करता है, साथ में अगर कहूँ तो भैया धारा को ये कंट्रोल करने का भी काम करता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ धारा को कंट्रोल करने का भी काम करता है, कंट्रोल करने का काम करता है, करने का काम। इसके अलावा अगर मैं बात ने कहा या फिर ऑन ऑफ भी ये कर लेता है बड़े आराम से, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं अगर आपसे तो धारा में बाधा उत्पन्न भी करता है, करंट में यानी धारा में बाधा उत्पन्न करता है, बाधा उत्पन्न करता है, यानी कि उसको भाई रोकने का काम करता है। ये एक काम करेगा। और वहीं इसी के साथ एक, चूंकि सर्किट ब्रेकर के साथ साथ एक रिले भी आता है, जब डिवाइड डिवाइस की बात आती है तो रिले जी भी इसके साथ साथ जुड़ जाता है लगभग। तो रिले क्या करता है कि फॉल्ट को ढूंढने का काम करता है, बाकी के जो कार्यक्रम है वो हमारे भाई साहब ये पूरा कर देते हैं। कौन से? सर्किट ब्रेकर ऑन ऑफ तोड़ने का काम कर देते हैं। तो करंट इंटरप्टिंग डिवाइस में आता है, इसका आप जरूर जरूर ध्यान दीजिएगा। भैया देखो बात करा आपसे एक कोर टाइप का ट्रांसफार्मर। कोर टाइप ट्रांसफार्मर तो सिंपल सा बना होता है मेरे प्यारे साथियों। अगर मैं बात करूं अगर आपसे तो कोर टाइप ट्रांसफार्मर सिंपल सा बना होता है और हमारी इसी पे वाइंडिंग लगी होती है। अब इसमें देखो भैया जो हमारा फ्लक्स होगा तो एक ही रास्ता होगा, इसमें कोई शक नहीं है। तो core type, shell type, berry type, ये सब कोड सब आप पर डालिएगा, क्योंकि ट्रांसफार्मर भी आपके एग्जाम में आएगा। और हमने ट्रांसफार्मर के कई लगभग छः सात सवाल हमने प्रैक्टिस सेट करवा दिया था अभी यूट्यूब पे, लेकिन अब से हम उसी को करेंगे लगभग और तीन से चार, मैं कोशिश ही करूंगा कि तीन से चार, तीन से चार, चार या पाँच, चार से पाँच, ताकि मैं एक से दो बार रिवीजन कर दूं। एक बार आपका प्रैक्टिस सेट जैसे सब्जेक्ट वाइज लेके चलूं, फिर उसके बाद मार्क टेस्ट करवा दूं और बाकी एप्लीकेशन पे, ताकि आपको पूरी की पूरी सिलेबस अगर आप एग्जाम में बैठो तो लगे कि हाँ भैया यहाँ पर केवल सर का ही दिखाई दे रहा है। तो भैया कोर टाइप की जब बात करेगा तो भैया एक चुंबकीय पथ होता है। और वहीं अगर मैं बात करूँ अगर आपसे, जब वो बात करता है आपसे कोर के अलावा सेल टाइप की अगर बात करता तो भैया सेल टाइप अगर जो हमारा होता है उसमें हमारा दो होता है। क्या होता है भैया? दो होता है। ये किस में हो जाएगा आपका? सेल वाले में। किस में होगा? सेल टाइप ट्रांसफार्मर में। सेल टाइप ट्रांसफार्मर में जो हमारा होता है, इसको भी लिख लीजिएगा, ये नहीं कि बस केवल पेपर को लिखो। इसके करवाने का मतलब ये है कि आप पेपर का लेवल एक बार देख लो किस तरह से एग्जामिनर पूछ रहा है, और उसी लेवल का हम लोग आगे का क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखो कितना कितना बड़े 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 क्वेश्चन आ रहे हैं आपके एग्जाम में, मतलब बड़े बड़े। और जानते हैं ये सब थ्योरी के ही हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम थ्योरी के ही हैं पेपर ये, ठीक है। ऐप पर डे क्लास लीजिएगा सर, बिल्कुल बिल्कुल कल से शुरुआत हो जाएगा सर। पूरा बिहार सिलेबस से क्वेश्चन लिया है सर, प्रैक्टिस करा रहे हैं जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सिकंदर मल्होत्रा साहब जी, सर ये BSPCL पे आया हुआ, हाँ वही करवा रहा हूँ अभी आपको, ये मैं प्रीवियस ईयर पेपर दिखा रहा हूँ, आपको झलक दिखा रहा हूँ कि भैया देखो इस तरह से पेपर पूछा जाता है और उसी लेवल का हम आगे का तैयारी करेंगे। अभी जैसे होता क्या है, जब एग्जाम और जब जो कोई भी वैकेंसी आती है तो सबसे पहले हमारा और आपका फर्ज बनता है कि भैया उसका एक बार पहले तो जानने के क्या सिलेबस है, सिलेबस जानने के बाद क्या उसका पैकेज है, किस तरह से है, कहाँ ड्यूटी है, सब जानने के बाद आपके मन में एक चीज़ प्रश्न उठना चाहिए, क्योंकि आप कॉम्पिटिटर हैं, कि इसका प्रीवियस ईयर पेपर कैसा आता है। क्योंकि आप बैठोगे तैयारी करने, वैसा तो नहीं है कि आप पढ़ रहे हो यहाँ और जा रहे हो हीर घाट से मीर घाट। <laughs> तो पढ़ाई भी जरूरी है कि आप पढ़ क्या रहे हो, क्योंकि देखो तीन महीना आपके लिए बहुत ही सेंसिटिव है और ये बहुत महत्वपूर्ण है तीन महीना। तो इसमें आप उसी डाटा को पढ़ो जो आपके एग्जाम में टकरा जाए। बस आपका यही उद्देश्य होना चाहिए कि मैं फालतू कोई चीज़ ऐसा ना पढ़ूं कि जो पेपर में ना आए। अब इसी सवाल को पढ़िए, उस अधिकतम टार्क का क्या कहा जाता है जो एक सिंक्रोनस मोटर स्थिर अवस्था में रेटेड वोल्टेज और आवृत्ति पर रोटर के किसी कोणीय स्थिति में विकसित होता है भैया, तो उसको बोलते हैं बेटा लॉक्ड रोटर टार्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लॉक्ड रोटर टार्क बोलते हैं। इसको आपको एक एक क्वेश्चन को मैं लिखाऊंगा, पढ़ाऊंगा, जब पढ़ाऊंगा ना तो पुल इन टार्क क्या होता है, रनिंग टार्क क्या होता है, पुल आउट टार्क क्या होता है, हर एक चीज को बताऊंगा। अभी भी फिलहाल भी बता देता हूं आपको कि अगर आपसे पूछा जाए कि भैया पुल इन टार्क क्या होता है, पुल इन टार्क क्या होता है, जरा इसको जानने का प्रयास करते हैं कि भैया पुल इन टार्क क्या होता है। ठीक है, आ जाएगा तो लॉक्ड हो गया। और इधर आ जाए रनिंग टार्क क्या होता है, पुल टार्क होता है। तो भैया पुल आउट टार्क पहले बताता हूं आपको कि भैया पुल आउट टार्क क्या होता है, इसको भी जरा सा आप जानने का प्रयास करिएगा श्रीमान जी। जिस टार्क पर उसका सिंक्रोनिज्म समाप्त हो जाता है, यानी कि जिस टार्क पर, यानी जिस टार्क पर, जिस टार्क पर इसका मतलब कौन सा, जो हमारा ये मोटर है, कौन सा इंडक्शन मोटर है, जिस टार्क पर सिंक्रोनोजम, सिंक्रोजम, सिंक्रोजम, जिस टार्क पर सिंक्रोजम, सिंक्रोनोजम, जिस टार्क पर सिंक्रोनोजम, सिंक्रोनोजम समाप्त हो जाए, समाप्त हो जाए, तो उसको क्या बोलेंगे मेरे प्यारे साथियों, पुल आउट टार्क बोलते हैं। फिर आगे का मैं बात करूँ अगर आपसे, तो रनिंग टार्क जो रनिंग को बनाए रखे, रनिंग टार्क जो होता है, जो रनिंग टार्क जो होता है वो क्या करता है, रनिंग को बनाए रखे। ठीक है, ये सब छोटे छोटे क्वेश्चन है जो आपके इसके इर्द गिर्द वाले क्वेश्चन बन जाते हैं। और रनिंग को क्या करें भाई, बनाए रखे, बनाए रखे, ये सब चीज़ों को आपको पढ़ना पड़ेगा मेरे प्यारे साथियों। ठीक है, फिर अगर आपसे पुल आउट टार्क बता दिया, रनिंग टार्क बता दिया, pull in torque, pull in torque शायद I think मुझे लगता है कि इसको हम बोलते हैं, पुल इन टार्क का याद नहीं आ रहा इसकी पूरा मेरे दिमाग से, चलो कोई बात नहीं, जब मैं इसको वहाँ पर करवाऊंगा, क्या नाम है, जब एप्लीकेशन पे जब करवाऊंगा तो इसको भी लिखवा दूंगा। अभी इसकी थोड़ा थोड़ा सा मेरे दिमाग से पुल इन टार्क का रनिंग टार्क बता दिया, रनिंग बनाए रखना, पुल आउट टार्क जिस टार्क पर वो सिंक्रोनाइज्म समाप्त हो जाता है उसे पुल आउट, आपका तीन क्वेश्चन तैयार हो गया, इसको बता दूंगा, ठीक है, इसके लिए आप परेशान ना होइए। चलो भैया आगे क्वेश्चन आए, क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प को कंडक्टर का एरिया प्रति स्लॉट से स्लॉट एरिया के अनुपात के रूप में परिभाषित किया था? और हमने जब शुरुआत किया था सबसे पहले हमने एसी और डीसी वाइंडिंग को लेकर ही शुरुआत किया था और वहां पर हमने इसको बढ़िया से तरीके से बताया था कि भैया जो हमारा विकल्प होता है कंडक्टर एरिया प्रति स्लॉट से स्लॉट एरिया के अनुपात को क्या कहा जाता है, तो प्रति स्लॉट से भैया स्लॉट स्पेस फैक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्लॉट स्पेस फैक्टर कहते हैं। और कहाँ पर यूज करते हैं हमने खूब अच्छे से बताया था मेरे प्यारे साथियों, अल्टरनेटर, अल्टरनेटर लाजवाब। ये सब के सब पढ़ाए हुए क्वेश्चन है, बस केवल आपको समझने की देरी है, ठीक है। हाँ ठीक है, पैदा करते हुए उत्पादन करता है, कौन सा पैदा करता है उत्पादन करता है उसका बता रहे हैं क्या? नहीं मेरे अभी उसका सही से नहीं, मैं आगे बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। अजीत तिवारी जी इसरो में एन आर सी छः ओवरऑल बहुत अच्छा है, आप लोगों ने किया यार, बहुत बढ़िया किया यार आप लोगों ने, बहुत शानदार किया, इसमें कोई शक नहीं है। चलो भैया अगला सवाल बताइए। अगला सवाल कर रहा है कि आपके पास अपनी दुकान पर निम्नलिखित में से सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, एक उपभोक्ता ऐसा एक मोटर खरीदना चाहता है जिसमें पूर्ण लोड पर उच्चतम पावर फैक्टर हो और आप किसका सुझाव देंगे? अच्छा सवाल है। देखो भैया अच्छा सवाल है, आपके पास एक दुकान पर है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, इसका उपभोक्ता एक ऐसा मोटर खरीदना चाहता था जिसमें पूर्ण लोड पर उच्चतम पावर फैक्टर हो, आप किसका सुझाव देंगे? स्पीड का देंगे, कैपेसिटर का? देखो डबल आ, जो हमारा, अगर मैं बात करूं अगर आपसे कि जो हमारे कंज्यूमर हैं दुकान वाले के भैया, तो उच्चतम पावर फैक्टर के लिए हम क्या करेंगे, मैक्सिमम पावर फैक्टर के लिए हम अगर बात करूं तो डबल आ, डबल वाला कैपेसिटर, तो डबल वाला की अगर मैं बात करूं तो श्रीमान जी capacitor star capacitor run type का ये करेंगे, सी वाला, सी वाला उत्तर करेंगे, सबसे अच्छा होगा। आपका कोई ऐप भी है भैया? सिकंदर कुमार जी बिल्कुल है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन एप्लीकेशन है, जाइए प्ले प्ले <coughs> प्ले स्टोर पे जाइए, वहां पर सर्च करिए, आपको मिल जाएगा। ये देखो भैया स्टैंडर्ड डाटा है, ये डाटा मैंने एक सवाल में देखा है कि तीन से चार क्वेश्चन ऐसे आए हुए हैं जो स्टैंडर्ड डाटा है, आपको याद करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? याद करना पड़ेगा। जैसे ये सवाल है कि नियंत्रण कैबिनेट में प्रयुक्त की जाने वाली aluminium bus bar rectangular cross section, rectangular मतलब होता है आयताकार, जो कि बस बार में हमारा आयताकार ही यूज होता है, क्रॉस सेक्शन होनी चाहिए जिसका करंट घनत्व तो होना चाहिए तो भैया 800 एम्पियर स्क्वायर पर इंच में होता है। ये स्टैंडर्ड डाटा है, आपको याद करना पड़ेगा, इसमें हमारा भी कोई जोर नहीं है, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़िए।
अब देखो एसी और डीसी ड्राइव से भी क्वेश्चन आपके आएंगे। आज हम ढूंढ रहे थे एसी और डीसी ड्राइव को, क्योंकि ये हमारा अगर मैं बात करूं तो Electrician में अगर आप Electrician वाले बच्चे हैं तो जो 18 चैप्टर है तो लगभग उसमें से तीन चैप्टर एसी डीसी ड्राइव और पैनल बोर्ड वाला जो था, पैनल का कंबाइंड वाला, ये जो जितने भी हैं ये क्वेश्चन हम हमसे और आपसे ऊपर के हैं, यानी कि हमारे सिलेबस से बहुत एक्स्ट्रा चीज़ है वो, मतलब कि हमारे आईटीआई में वो पढ़ाया ही नहीं जाता। अगर आप ढूंढेंगे ना कहीं भी, अगर आपको पूरी तरह से किसी भी संस्था कहीं भी अगर आप पढ़ रहे हो Electrician से आईटीआई वाले अगर बच्चा होगा तो AC DC drive, AC drive और डीसी ड्राइव और इसके साथ जो पैनल बोर्ड का जो लेआउट वाला था वो कंबाइंड वाला, वो दोनों तीनों चीज़ जो है वो आपको जल्दी मिलेंगे ही नहीं। कहीं भी आप पढ़ेंगे वो नहीं मिलेगा आपको, बहुत अगर मिलेगा भी ना तो कोई ऊपर ऊपर से थोड़ा थोड़ा पढ़ा कर आपको आगे कर देगा। लेकिन मैं उसको आज ढूंढ रहा था क्योंकि मेरे पास खुद, मैं ऑलरेडी इतने दिन से पढ़ा रहा हूँ, हमने खुद उस चीज़ को एसी डीसी ड्राइव को नहीं पढ़ाया, हल्का सा पढ़ाया पढ़ाया है, लेकिन हमारा सब्जेक्ट है और क्वेश्चन आएगा आएगा निश्चित आएगा। और जैसे इस, इस सवाल को देखिए, आया कि नहीं आया है, लिखा क्या इसने है कि एसी ड्राइव का स्थिरांक वोल्ट हर्ट्ज अनुपात के साथ वेरिएबल वोल्टेज वेरिएबल आवृत्ति बिजली की आपूर्ति की आवश्यकता होती है, जिसे भैया जो हमारा ये पूछ रहा भैया एसी ड्राइव की स्थिरांक वोल्टेज यानी कि supply variable voltage variable AC require the frequency electrically with the constant, ठीक है। तो कांस्टेंट अगर आप बात अगर करता है तो इसमें जो हमारा फ्लक्स होता है वो फ्लक्स का मान भी क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो भैया मोटर में मौजूद फ्लक्स को इसी रखा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमने कैसे पढ़ा, हमने ऐसा नहीं कि हमने इस चीज़ को जाना, हमने बस इतना पकड़ा कि भाई एसी ड्राइव को स्थिरांक वोल्टेज अनुपात के साथ वेरिएबल वोल्टेज की वेरिएबल आवृत्ति बिजली का आपूर्ति कर सकता होती है, जिससे मोटर में मौजूद जो फ्लक्स का मान भी क्या होता है, स्थिर रखा जाता है। कैसे स्थिर रखा जाता है जरा सा हम आपको थोड़ा सा बताने का प्रयास करेंगे। दरअसल में मैं बता दूँ आपको, क्योंकि एक अगर आपने पढ़ देखा ध्यान भी दिया होगा VFD होता है यानी वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव। और वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव में होता क्या है मेरे प्यारे साथियों कि अगर हम अगर आपसे कहें कि जैसे अगर जनरेटर का अगर आप पढ़ते जनरेटर करो ट्रांसफार्मर की बात करूं तो ट्रांसफार्मर अगर आपने ईएमएफ के बारे में अगर पढ़ा होगा तो ई बराबर क्या होता है चार दशमलव चार चार फ्लक्स, इसके बाद आपका ई फ्रीक्वेंसी हो जाता है, उसके बाद जो भी आपका एन हो नंबर आप जो भी हो संख्या बढ़ जाता है, ठीक है, आगे बढ़ता जाता है। तो भैया ये इसके समानुपाती है, क्या है भैया इसके समानुपाती। लेकिन एग्जामिनर ने कहा कि एसी ड्राइव स्थिरांक वोल्टेज के अनुपात के साथ, अनुपात इसने कहा, क्या कहा, अनुपात कहा। तो अब चाहे जो हमारा जो जो हमारा कहते हैं ना कि जो ट्रांसफार्मर है और उससे मिलता जुलता ट्रांसफार्मर से ही मिलता जुलता आकार आप, आपका एक समीकरण बनता है कौन सा, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में। क्योंकि आपको पता है कि जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जो हमारा फार्मूला होता है, यानी कि अगर मैं बात कहूँ तो जब उसकी सेकेंडरी को शॉर्ट करके छोड़ते हैं, यानी जब सेकेंडरी को शॉर्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं उसको थ्री फेज इंडक्शन मोटर में रखते हैं। तो ठीक इन्होंने कहा कि भैया की आपूर्ति की आवश्यकता कैसे होगी, तो बस हमको इसका अनुपात निकालना होगा। तो अनुपात का अगर मैं बात करूं अगर आपसे, तो जनरली अगर मैंने कहा आपसे कि जब अगर आप फ्लक्स को यहाँ रखते हैं, कांस्टेंट रखते हैं, तो जब ये फ्लक्स कांस्टेंट हुआ तो ई अपान एफ, ये भी सब का सब पूरा का पूरा, यानी कि जो ई है और एफ, एफ हमारा क्या है भैया, जिस एफ हमारा क्या हो जाएगा फ्रीक्वेंसी, और ई क्या हो जाएगा जो हमारा ईएमएफ है। तो ये ये भी जब ये फ्लक्स हमारा कांस्टेंट है, यहाँ लिखा भी है कि एसी ड्राइव का स्थिरांक वोल्टेज, यानी कि जब ये पूरा ये स्थिरांक, ए भी स्थिरांक, ए भी स्थिरांक, तो भैया जब ये हमारा स्थिरांक है, क्योंकि खुद देखिए आपने खुद देखिए लिखा है कि अनुपात के साथ स्थिरांक वोल्टेज, तो भैया ई ई मतलब ईएमएफ, जब ये स्थिर हो गया तो जब ये स्थिर हुआ तो फ्लक्स स्थिर हुआ, जब फ्लक्स हुआ सब स्थिर हो गया, तो सब स्थिर होने की वजह से हमारा मोटर मॉड्यूल में फ्लक्स को स्थिर रखा जाता है। भैया देखो एसी और डीसी ड्राइव ना थोड़ा सा क्या है कि लेवल का ऊंचे का सवाल है। अब जैसे ये डाटा पढ़िए, अब ये भी सवाल आपका वही है कौन सा कि डाटाबेस है, यानी कि आपको याद करना पड़ेगा। घर की वायरिंग के केबल पर दिए गए बारह टू जी एन एम का अर्थ क्या है। अब भैया बारह नंबर आप अगर मैं बात करूं आपसे तो भैया जो नंबर पहले जो दिया होता है, नंबर पे जो पहले संख्या लिखी होती है वह उसका शेप होता है, आकार होता है। उसके बाद जो टू जी अगर अगले जो संख्या लिखी होती है, जो टू लिखा होता है उसके आगे जो संख्या लिखी है वो तारों की संख्या होती है। उसके बाद जो जी का मान लिखा होता है मेरे प्यारे साथियों वो ग्राउंडेड होता है, और आगे जब बच्चे हम बढ़ते हैं तो ये हमारा गैर धात्विक हो जाता है, यानी नॉन मेटालिक वाला हो जाता है। तो देखो भैया कौन सा हो जाएगा आपका, तो क्रमशः आकार, तारों की संख्या, ग्राउंडेड, और ये देखो यही हो जाएगा। अब देखो ये सब डाटाबेस है, इसमें हम आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। बताओ भैया आप भी इतने दिन से पढ़ रहे हो, हम लोग भी लगभग पाँच छः साल से पढ़ रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं, एग्जाम भी देते आते हैं। तो भैया ये सारी डाटा हमने खुद यहाँ देखा है, इसीलिए कहते हैं भैया बिहार का जो पेपर होता है वो एक लेवल का होता है, और यही लेवल है आपका ओरिजिनल लेवल है, इसी लेवल से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हाँ इसका ध्यान दीजिएगा। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। किसी सिंक्रोनस तुल्यकालिक जनरेटर का वोल्टेज रेगुलेशन ऋणात्मक कब होता है? अभी हमने कल भी ट्रांसफार्मर में पढ़ा था कि भैया आपको पता है कि no load minus full load बटा फुल लोड गुणे हंड्रेड होता है। और जब ये निगेटिव कब होता है मेरे प्यारे साथियों, जब ये कैपेसिटिव होता है। अब जो बच्चा पढ़ा होगा ना वो उड़ा देगा तुरंत फटाक से, तो भैया क्या हो जाएगा कैपेसिटिव। और जब कैपेसिटिव होता है तो आपको हमने बताया है कि भाई L C R, L C R होता है। एल में पश्चगामी, सी में अग्रगामी, अग्रगामी मतलब लीडिंग वाला, एल मतलब इंडक्टिव सर्किट यानी कि प्रेरण वाला, सी मतलब कैपेसिटिव, कैपेसिटिव मतलब अग्रगामी। तो बस जब ये निगेटिव है यानी कि क्या है, जब ये ऋणात्मक में आता है फुल लोड वाला, पूरा का पूरा फुल लोड वाला, तो ये किसमें होता है कैपेसिटिव। और जब कैपेसिटिव होगा तो लीड करेगा, और जब लीड करेगा तो भैया उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, लोड पावर के लीडिंग वाला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सवाल को पकड़ो, ऐसे समझो, और इसमें हमारी और आपकी केवल मेहनत होगी। हर एक चीज को बहुत शातिर दिमाग से पढ़ना होगा। सबसे पहले तो ये जरूरी है कि अगर आप कुछ भी नहीं जानते हैं तो सबसे पहले आपको थ्योरी पढ़नी पड़ेगी। और थ्योरी पढ़ने के लिए आपको अगर आपके पास किताब आईटीआई का, पहले तो उसको पढ़ लो एक बार जो चैप्टर दिया गया है।
फिर उसके बाद ये हम बताएंगे जब एप्लीकेशन पे आप पढ़ेंगे तब, जब एप्लीकेशन मुझसे जुड़ा हुआ बच्चा, क्योंकि कई बच्चे जुड़ चुके हैं लगभग अब तक जो एडमिशन में मैं बात करूं अगर आपसे, तो अब तक जो एडमिशन हो चुका है बिहार वाले में लगभग 100 बच्चों ने एडमिशन इनरोल कर लिया है। और बहुत बहुत धन्यवाद भैया आपको। अगर आप 100 बच्चे भी आ गए तो पक्का है मुझे कि 100 बच्चा जो लाएगा, जब एक क्लास पढ़कर जाएगा तो वो एक एक बच्चे को और भी अपने साथियों को बताएगा कि भैया यहाँ चलो, एक एक चीज़ को बड़े बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहे हैं गुरुजी। और मेन आपका वही होगा, क्योंकि भैया आपको अगर 45, क्योंकि मैं बता दूं 50 क्वेश्चन आएगा तो भैया मैं 5 से 10 क्वेश्चन का गारंटी नहीं लेता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, ठीक है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा। 5 से 10 जो 50 क्वेश्चन आएगा उसमें से 5 से 10 क्वेश्चन गारंटी नहीं लूँगा, लेकिन 40 क्वेश्चन की गारंटी पूरी तरह से पक्का लेता हूँ कि भैया 40 क्वेश्चन आपको दूंगा। 40 प्लस ही रहेगा, वो 41 भी हो सकता है, 42 भी हो सकता है, लेकिन 40 प्लस की गारंटी मैं देता हूं कि भैया इतना मैं आपको दूंगा। क्योंकि भैया आप जानते हैं, आप भी पढ़े लिखे हैं, हम भी पढ़े लिखे हैं कि भैया कितना भी आप पढ़ के जाएंगे 10-5 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो हमारे पल्ले भी नहीं पड़ेगा और आपके भी पल्ले नहीं पड़ेगा। <laughs> ये जो वास्तविकता सत्य है, सत्य है, ये चीज़ है। किसी का भी शत प्रतिशत एफिशिएंसी नहीं होता है। हमारा ट्रांसफार्मर बेचारा भी 98% ही देता है, पावर वाला ट्रांसफार्मर है वो भी 2% गायब कर देता है <laughs> है ना। आ जाओ, तो भारतीय बिजली नियम 1956 के अनुसार सभी माध्यम वोल्टेज के उपकरण, भैया देखो अब इस सवाल को हमने पढ़ा तो भैया मध्यम वोल्टेज के लिए है, तो आपने खुद पढ़ा होगा कि भाई ये जब हम चाहे आप जनरेटर लगाओ या फिर मोटर लगाओ तो कम से कम हम उसको दो अर्थिंग लगाते हैं। अर्थिंग लगाने का मतलब दो इसलिए है कि बाय the अगर एक कोई ख़राब हो जाता है तो दूसरा हमारा काम करे, और हम चूंकि ऑपरेटर हम हैं, यानी हम और आप, आपकी सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण है, और अर्थिंग लगाने का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है कि भैया हमारी और आपकी सुरक्षा, सेफ्टी। क्योंकि भैया अगर आप आप मोटर को चलाएंगे, काम करेंगे, तो भैया आपकी सेफ्टी सबसे पहले है ना। तो सवाल कहा कि भारतीय बिजली नियम 1956 के अनुसार सभी मध्यम वोल्टेज उपकरण के लिए कम से कम आपको दो अर्थ होना जरूरी होता है। तो उत्तर आपका क्या हो जाएगा, कम से कम दो अलग और विशिष्ट कनेक्शन द्वारा अर्थ से जोड़ा जाना चाहिए। ठीक है, ये सब सवाल आपको बेसिक कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा रुको, आराम से पढ़ो, सब लगा ले जाओगे। एक असिंक्रोनस मोटर का रोटर हमेशा किस गति से घूमता है? भैया आपको पता होता असिंक्रोनस मोटर, जब हम पढ़ते हैं थ्री फेज इंडक्शन मोटर तो कहते हैं असिंक्रोनस हो गया, यानी अतुल्यकालिक गति हो गया। तो अतुल्यकालिक गति जब हुआ तो कौन सा क्वेश्चन है, ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर का है। अतुल्यकालिक गति से कौन घूमता है, यानी जो सिंक्रोनस गति से कम पे घूमता है वो कौन सा होता है, हमारा थ्री फेज इंडक्शन मोटर होता है। तो भैया सिंक्रोनस गति से क्या होता है, कम लग गया ना, यानी स्पीड से क्या होता है, कम। ठीक है, ये सब सवाल है भैया, कर ले जाओगे मुझे पता है, बस केवल आपको ना अच्छे से कोई गाइड करने वाला मिल जाए, बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ बताने वाला मिल जाए। मुझे पता है कि आप कर सकते हो, क्योंकि आप ही दशरथ मांझी हो कि जो 22 साल की उम्र में पहाड़ को खोदकर आपने क्या बना दिया, रास्ता बना दिया। तो भैया मेहनत ऐसा करो कि दशरथ मांझी बन जाओ मेरे प्यारे साथियों। ठीक है, आगे आइए। कोयले की गुणवत्ता इसके रैंक पर निर्भर करती है, आरोही क्रम में व्यवस्थित करिए तो सबसे अच्छा कोयला जो हमारा होता है वो होता है मेरे प्यारे साथियों एंथ्रासाइट होता है, और सबसे खराब जो कोयला होता है वो पिट वाला होता है। ठीक है, तो सबसे अच्छा, तो इन्होंने कहा कि आरोही क्रम में, इन्होंने क्या कहा भैया आरोही क्रम में लगा दो। तो भैया देखो भैया आरोही क्रम में कौन है, तो पिट वाला तो ऑप्शन इन्होंने दिया ही नहीं है। तो पिट के बाद हमारा आता है लिग्नाइट, क्या आता है लिग्नाइट। तो लिग्नाइट वाला हम ऑप्शन देख रहे हैं गुरुदेव कि एक दो तीन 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 में ऑप्शन में लिग्नाइट है, तो इसका मतलब एक तो लिग्नाइट हमारा हो जाएगा। फिर उसके बाद हमारा क्या आ जाएगा, चूंकि उन्होंने कहा आरोही, आरोही होता है एक अवरोही होता है, ठीक है। तो आरोही क्रम में पूछा इसने, तो भैया आरोही क्रम में का मतलब होता है, यहाँ पर पढ़ेंगे अगर आपको सब बिटुमिन और एक मिनट, हाँ असेंडिंग और डिसेंडिंग। असेंडिंग मतलब होता है क्रम से लगा दो, एक होता है डिसेंडिंग। असेंडिंग मतलब आरोही, यानी कि सबसे खराब, फिर उससे थोड़ा सा अच्छा, फिर उसके बाद उससे थोड़ा सा अच्छा, फिर उससे बाद थोड़ा सा उससे अच्छा। आरोही मतलब ये होता है यानी कि सबसे खराब, तो पिट का ऑप्शन दिया ही नहीं, तो सबसे खराब हमारा उसके बाद जब पिट नहीं होता तो लिग्नाइट वाला होता है, तो लिग्नाइट कर दो। उसके बाद थोड़ा सा अच्छा जो होता है हमारा होता है वो सब वाला होता है, कौन सा होता है, सब बिटुमिनस होता है, यानी ये वाला हो जाता है। फिर आगे जब ऐसे बढ़ते हैं तो बिटुमिनस कोल वाला हमारा हो जाता है, और सबसे अच्छा हमारा एंथ्रेसाइट का ऑप्शन दिया ही है, तो ऑप्शन नंबर डी। सी क्यों बता रहे हो भैया? सर जी बैच कितने मिलेगा अदर स्टेट के लिए बीएसपी में कितनी वैकेंसी? भैया देखो यूआर कैटेगरी की जो भी सीट होगी अदर स्टेट वाले बड़े प्यार से भर सकते हैं। बैच नाम मात्र का है, छः सौ निन्यानवे रुपये का है। कूपन कोड लगाइएगा वाई आठ सौ पैंतीस, मात्र महज छः सौ सात या आठ दस रुपये में मिल जाएगा, इससे सस्ता कहीं नहीं है, ठीक है। हाँ, और इतने अच्छे से इतने बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ हम पढ़ाएंगे आपको कि आपको भी लगेगा कि हाँ बिल्कुल हर चीज़ हमको बिल्कुल समझ में आ रहा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि भाई लिग्नाइट सब बिटुमिन कोयला बिटुमिन कोयला ये कहाँ से है, ये आपका है पावर जनरेशन से क्वेश्चन है, ठीक है, और आपका पावर जनरेशन से पूछा भी जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। यदि किसी भवन में की वायरिंग 60 वाट के बल्ब के 20 पॉइंट्स हैं, 100 वाट के प्रत्येक चार पंखे हैं, दो सौ चालीस वोल्ट सप्लाई सिस्टम में अनुमोदित इंसुलेशन प्रतिरोध कितना होगा? इंसुलेशन प्रतिरोध को ज्ञात करने की बात कर रहा है एग्जाम। अच्छा सवाल है, इंसुलेशन प्रतिरोध ज्ञात करने की बात कर रहा है आपसे। तो भैया ये आपका सवाल आ गया वायरिंग से। कहाँ से आ गया? वायरिंग से। और वायरिंग में इन्होंने सवाल अच्छा दिया है, लाजवाब सवाल दिया है। तो आ जाइए भैया करते हैं। देखो भैया जब इंसुलेशन प्रतिरोध ज्ञात करना होता है तो जो हमारा 50 होता है इसमें से, और जो हमारा जो पॉइंटों की संख्या लगी होती है, यानी कि परिपथ में उपभोग बिंदुओं की संख्या, परिपथ में परिपथ में उपभोग बिंदुओं की संख्या, इसको लिख लीजिएगा, बिंदुओं की संख्या, बिंदुओं की संख्या, ध्यान से मेरी बात को समझना। अब देखो 50 अब बटा परिपथ में उपभोग बिंदुओं की संख्या, अब आ जाओ कितना है, तो 50 50 रहने दो। उपभोग बिंदु कितने हैं, चार पंखे लगे हुए हैं, फिर उसके बाद 20 पॉइंट लगे हुए हैं। अच्छा कोई बात नहीं है गुरुजी। तो देखो भैया 50 अब बटा क्या करेंगे, कितना कितना लगा था उपभोग बिंदु, तो 20 लगा था, फिर 4 लगा था, तो 50 बटा 24 डिवाइडेशन करेंगे भैया तो 2 पॉइंट कितना आ जाएगा, 2 पॉइंट यानी कि 24 दूना अड़तालीस, फिर उसके बाद 2 पॉइंट लगभग 0.8 आएगा। तो यानी कि हमको कितना लगाना चाहिए, कितना उपभोग बिंदु लगाना चाहिए, 2.08। तो देखो ऑप्शन में लिखा भी हुआ है साफ साफ 0.2.08 मेगा ओम। इंसुलेशन हमेशा हम मापते हैं किसमें है, मेगा में मापते हैं, मेगा में। ये सब सवाल पढ़ाया गया है, लाजवाब सवाल है।
ठीक है सर, चैप्टर नाम भी बता दीजिएगा भैया निशा राज जी। मैंने अभी आज सुबह एक क्लास बताया था सिलेबस, साथ ही साथ में हमने सैलरी भी बताई थी, वीडियो लगी हुई होगी, उसको भी ध्यान दिया करो। अगर बीएसपी से संबंधित कुछ भी जाए उसको देखा करो। मैंने वहां पर सिलेबस को व्याख्या बताया भी है कि इतना इतना आएगा, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों। अब देखो भैया ये भी डाटाबेस है, मैंने चार क्वेश्चन ऐसा देखा जो डाटाबेस है। जैसे ये सवाल है, क्या है, आईएसओ ए सीरीज के अनुसार आकार 594 गुणे एट फोर वन के सीट को डिसग्रेशन को क्या कहा जाता है भैया? तो ये आता है आपका ए वन में आता है। किसमें आता है? ए वन में आता है। भैया हम भी नहीं जानते, हम झूठ ना बोलेंगे कि नहीं हमको ये आता है, हम काबिल नहीं बनेंगे, क्योंकि भैया हम जानते हैं कि ये हमारे से लेवल के ऊपर का सवाल है और वो आएगा भी, निश्चित आएगा। तो भैया हमारा किस में आता है ये आपको डाटाबेस है, इसको याद करना पड़ेगा कि I S O के सीरीज के अनुसार भैया हमारा जब भी आएगा तो ये ए वन में ही आएगा, ठीक है। सर इसमें BSPCL निगेटिव मार्किंग है? नहीं, निगेटिव मार्किंग नहीं है, निगेटिव मार्किंग नहीं, झूठ नहीं, निगेटिव मार्किंग नहीं, ठीक है, निगेटिव मार्किंग नहीं। आ जाओ भैया आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों। ये अगला सवाल है 21 नंबर, किसी 132 केवी सिस्टम फेज को ग्राउंडेड कैपेसिटेंस 0.015 माइक्रोफैराड है और इंडक्टेंस 6 हेनरी है। यदि 15 एम्पियर मैग्नेटाइजिंग करंट को बाधित किया जाना है तो सर्किट ब्रेकर के संपर्कों का उत्पन्न वोल्टेज क्या होगा, बताइए। ऐसे ऐसे सवाल अगर आपका पेपर में आ जाए तो हमारे कौन सा ऐसा बच्चा है जो करेगा, लेकिन वही है जो बहुत ही तेज तर्राक बंदा होगा, जो लाजवाब तरीके से एकदम बना हुआ सुल्तान होगा, वही सवाल को टच कर सकता है। देखो भैया कुछ है नहीं सवाल में, आपको बस जानना पड़ेगा। जैसे अगर इन्होंने कहा है कि वोल्टेज क्या होगा, तो वोल्टेज बी बराबर होता है आई करड़ी में एल अपान सी। अब एल का मतलब क्या हो गया आपका, खुद देखिए इंडक्टेंस, एल का मतलब होता है इंडक्टेंस, छह हेनरी हो गया। आ जाइए आई, उसके बाद करड़ी में एल का मतलब कितना हो गया छह हेनरी, छह लिखा। कैपेसिटेंस कितने कहा इसने, कैपेसिटेंस कहा इसने है zero point zero one five microfarad का, कितना कहा है माइक्रोफैराड कहा है, तो जीरो पॉइंट कितना लिखा है zero point zero one five microfarad कहा, तो दस की पावर माइनस छः, ध्यान रखना इस चीज का, दस पावर माइनस छः भी कहा है। तो अब इसको ऊपर कर दो, तो भैया जब ऊपर जाएगा तो ये हमारा मान कितना हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, ये जैसे ऊपर जाएगा तो आपको मिलेगा क्या, आई बराबर आई करड़ी में छः गुणे दस की पावर छः और जीरो पॉइंट जीरो वन फाइव, यानी कि छः गुणे दस की पावर छः, यानी कि अगर मैं बात करूं, अगर आपसे सीधा सीधा सिंपल बात करूं तो भैया ये कितना बन जाएगा छः हज़ार, कितना बन जाएगा और छः हज़ार कर रहा हूँ, छः लिख कर उसके आगे छः शून्य, तीन एक दो तीन चार पाँच छः बटा जीरो पॉइंट जीरो वन फाइव। अब दशमलव है, अब दशमलव को हटाओगे तो दशमलव जब हटेगा तो और जीरो बढ़ जाएगा, अब और जीरो बढ़ जाएगा तो भैया इसको हम डिवाइडेशन करेंगे। जब डिवाइडेशन करेंगे तो अगर मैं करता भी हूँ, अगर जैसे दशमलव हटाना भी है तो दशमलव अगर हटाते हैं बाय the way, तो दशमलव जब हटाते हैं तो और हमारा जीरो बढ़ जाएगा, तो जीरो बढ़ेगा तो कितना होगा एक दो तीन, एक दो तीन, अब ये बचा पंद्रह। अब इसको भैया काट लो आप, इसको काटो, कितना काटोगे भैया, काटने के बाद ये गाड़ी में भी मान है, काटने के बाद आपको डाटा मिलेगा लगभग आपको 300 के बी करके देखना आपको 300 के बी मिलेगा, लगभग पॉइंट में 300 के बी के आसपास मिलेगा डाटा, ठीक है। अगर आप पंद्रह चौको साठ करोगे तो नहीं मिलेगा, 300 के बी के आसपास आपको डाटा मिलेगा। हाँ पंद्रह गुणे दो दो, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कर लेना कर लेना कर हो जाएगा। 2000 कहाँ से लगा रहे हो सर, आपका ऑफलाइन क्लास कहाँ है? भैया हमारा कोई ऑफलाइन क्लास नहीं है, ओनली फॉर ऑनलाइन पढ़ाते हैं। लेकिन आपको इतना भरोसा है कि आपको ऑफलाइन की ही तरह पढ़ाएंगे, क्योंकि मैं खुद, हम ऑफलाइन ही पढ़ाते थे इसके पहले, और ऑफलाइन के मुझे पता है कि बच्चा किस तरह से समझता है और किस तरीके से समझने का वो प्रयास करेगा, हम उसी बेस के उसी बेस के आधार पर बताते भी हैं और पढ़ाते भी हैं। आपको महसूस नहीं होने देंगे कि भैया आप ऑनलाइन हो, ठीक है। हाँ, कंट्रोल पैनल में उपकरण को लेआउट के संदर्भ में न्यूनतम कपलिंग में कौन सा सुनिश्चित करता है भैया? तो भैया जब आ, जब ये बात आती है कंट्रोल पैनल में, अब देखो यही सवाल मैं बता रहा था ना, तीन चैप्टर कौन कौन, AC DC drive, AC drive, DC drive और हमारा एक कंट्रोल पैनल वाला। ये तीन चैप्टर जो हैं ये हमारे Electrician से ऊपर के हैं, लेवल के बाहर के हैं, मतलब हैं, हम लोग पढ़ेंगे, ऐसा नहीं नहीं पढ़ेंगे, हम लोग उसको भी पढ़ेंगे, लेकिन बाकी जो हमारा पंद्रह से सोलह चैप्टर है वो हमारे लेवल का है, हम उसमें महारथी हैं, हम लोग उसको पूरी तरह से फोड़ने का प्रयास करेंगे। बाकी ये भी पढ़ेंगे, ऐसा नहीं नहीं पढ़ेंगे, ये हमारे लेवल से ऊपर का, लेकिन इसको भी हम पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि इसको छोड़ दिया जाएगा, है ना। हाँ, तो देखो कंट्रोल पैनल कहाँ है, तो भैया इसमें होता क्या है मेरे प्यारे साथियों कि जब इसमें अलग अलग जब मार होता है, यानी जब कंट्रोल पैनल में उपकरण के लेआउट के संदर्भ में न्यूनतम कपलिंग निम्नलिखित से कौन सुनिश्चित करता है, तो भैया हमारा जो दोनों मार होता है, यानी कि जो वितरण डिस्ट्रीब्यूशन वाला और संवेदनशील वाला, दोनों अलग अलग मार के होते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी वाला हो जाएगा, ठीक है। यही सब तो समझ में आ रहा है, ये सब तो नहीं समझ में। भैया एक्समार साहब हम बताओ क्या करें, अब भैया आपका पेपर में आया हुआ है, 2018 में आया हुआ है, 2024 में पेपर करवाएगा, तो फिर सोचो लेवल कैसा आएगा। हाँ, और कंपटीशन तो कभी कम होता नहीं, आप भी जानते हो, दिन पे दिन बढ़ता ही रहता है, हैं? <laughs> आओ 128 स्लॉट वाले एक आठ पोल आर्मेचर वाइंडिंग के लिए 15 दांतों का एक फैले हुए कॉइल में क्या क्या, जो बच्चा शुरुआत से जब से मैं पढ़ा रहा हूँ प्रैक्टिस सेट पेपर वाले प्रश्न करके मैंने प्रैक्टिस सेट चलाया है एसी और डीसी वाइंडिंग, वहां पर इसको बताया था। अब ये सवाल आया कि नहीं आया? देखो भैया एक सौ, अच्छा मैंने एक चीज़ और नोटिस किया, जितना मैंने पढ़ाया है, जिस लेवल का मैंने पढ़ाया अब तक, अब तक मैंने जो बिहार के लिए जो पढ़ाया है वो लेवल मिलता जुलता आ रहा है इस चीज़ से, और मुझे उम्मीद है कि आगे भी मिलेगा और हम लोग आगे भी फोड़ने का प्रयास करेंगे। 128 स्लॉट वाले एक आठ पोल आठ पोल, तो भैया देखो हमने कहा था कि भैया जो स्लॉट वाले होगा वो बटा पोल, तो 128 बटा हमारा क्या हो जाएगा आठ, डिवाइड करो भैया, चार दूना आठ, चार तिहाई बारह, बत्तीस, यहाँ पर कितना गया सोलह, कितना गया सोलह, और है क्या वाइंडिंग के लिए पंद्रह दांतों तक फैले हुए। अब देखो एक्चुअल में तो पंद्रह ही है, लेकिन आपका आया कितना सोलह, इसका मतलब क्या हो गया, क्या हो गया साठ हो गया। तो यानी एक स्लॉट पे द्वारा ओवर होगा नहीं, एक स्लॉट पे द्वारा साठ हो जाएगा। ये देखो भैया ऑप्शन नंबर एक आ लगा कि नहीं लगा, है ना सवाल मजेदार वाला, और इसको हमने पढ़ाया भी है और आप लोगों में से कई बच्चे नोट्स भी बनाए होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं।
घूमता हुआ एक दो किलोवाट 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज इंडक्शन मोटर में 0.7 लगी पावर फैक्टर और 60 परसेंट दक्षता है, मोटर के द्वारा खींचा गया करंट कितना होगा। ये सवाल अच्छा है, एक लेवल का सवाल है, बेहतरीन सवाल है, हम इसको भी लगाने का पूरा प्रयास करेंगे। थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा, आप भी इसको लगाओगे, ऐसा नहीं कि नहीं आप नहीं लगा पाओगे। भैया आप, मैंने कहा ना, आप दशरथ मांझी हो, अगर आप चाहोगे तो जो पत्थर को भी तोड़कर रास्ता बना दोगे, ठीक है भैया। तो घूमता हुआ एक दो किलो वाट है, 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज इंडक्शन मोटर है, और जरा सा ध्यान देना <coughs> भैया सॉरी, ये 60 हर्ट्ज और ये <coughs> जो दक्षता आपसे पूछ रहा है ये आपका आउटपुट है, क्या है ये जो मान आपका आया है दो किलोवाट, देखा ना, एक घूमता हुआ एक दो किलोवाट, ये आउटपुट है, दो किलोवाट आपको मिल गया, दो किलोवाट मतलब दो हजार और 230 वोल्ट है, 50 हर्ट्ज इंडक्शन मोटर में 0.7 लैगिंग पावर फैक्टर पर 60 परसेंट दक्षता, यानी कि ये इस एफिशिएंसी यानी 60 परसेंट पे आपको दो किलोवाट का आउटपुट आपको मिल रहा है। अब आपसे पूछ रहा है कि मोटर द्वारा खींचा गया करंट का मान कितना होगा, यही आपसे जानने की प्रयास कर रहा है एग्जामिनर साहब। आओ लगाने का प्रयास करते हैं। देखो भैया इसको लगाएंगे कैसे भैया, देखो इसके लिए आपको एक फार्मूला याद रखना पड़ेगा, और फार्मूला अगर आपको याद अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं बताता हूं, आपने पढ़ा भी होगा, ध्यानपूर्वक अगर देखें तो P बराबर होता है, पावर बराबर होता है V into I cos phi. अब यही आपको I ज्ञात करने की बात कर रहा है, तो वोल्टेज का मान कितना दिया है, तो वोल्टेज का मान दिया 230, भैया आ जाओ 230 कर लेते हैं, ठीक है। अब आ जाओ आई का मान, चूंकि एग्जामिनर साहब पूछना चाहते हैं करंट का मान, तो छोड़ दो आई साहब को। कास फाई का मान कितना दिया भैया, 0.7 लगिंग दिया है, 0.7 गुणा करोगे भैया तो कितना मिलेगा आपको, 161 मिलेगा। अब ध्यान से मेरी बातों को समझना, ध्यान से मेरी बातों को आप समझना, जो मैं चीज समझाने का प्रयास कर रहा हूँ इसको जरा सा ध्यान से समझने का प्रयास करना। देखो भैया अब यहाँ तक बात अगर समझ में आ गई तो आगे आओ, थोड़ा सा मैं इसको रफ करूंगा क्योंकि सवाल थोड़ा सा लेवल का है, इसलिए इसको समझाना बढ़िया से है। अब एक सौ इकसठ हो गया। हमने कहा आपसे कि भैया ये पावर यानी 60 परसेंट की दक्षता पर पावर है और हमें कितना मिल रहा है, दो किलोवाट, यानी अगर मैं बात करूँ सीधे सीधा जो 60 परसेंट जो हमारा है क्या है दक्षता, इस पे हमको कितना मिल रहा है जो आउटपुट दो किलोवाट मिल रहा है। कितना मिल रहा है, दो किलोवाट। यानी सीधा सीधा मैं अगर कहूँ आपसे तो भाई साहब ये हमारा 2000 का आउटपुट आपको हमको मिल रहा है। तो ये आउटपुट है, क्या है अगर मैं बात कहूँ आपसे सीधा सीधा मतलब आउटपुट। तो अब हमको क्या करना है कि आपको पता है कि दो किलोवाट है और 60 परसेंट दक्षता पे है, तो एक काम करते हैं इस मान को 2000 मान को यानी इस 2000 को क्या करते हैं 60, यानी जो हमारा जो इफिशियंसी का मान हमारा है 60, इस 60 से हम डिवाइडेशन कर देते हैं। तो 60 से डिवाइडेशन करेंगे तो इसको, इसको काटेंगे तो लगभग आपको मिलेगा कितना, लगभग मिलेगा आपको दो सौ दो हज़ार बटा सिक्सटी, लगभग आपको मिलेगा छः छवा छः तरीक अट्ठारह, फिर उसके बाद लगभग आपको मिलेगा thirty three point three three मिलेगा, ठीक है। लेकिन हमने एक चीज और ध्यान दिया यहाँ पर क्या कि भैया ये आपका क्या है सिक्सटी परसेंटेज है।
क्या है, परसेंटेज है, इसका मतलब साठ बटा सौ भी है। तो भैया 33.3 है, तो इसका मतलब अगर हम इसको नीचे अगर दशमलव है, अगर दशमलव हटाएंगे तो नीचे 100 होगा, हट गया तो यानी हमको ओवरऑल कितना मिल गया, ओवरऑल हमको मिल गया कि भैया तैंतीस तैंतीस वाट। कितना मिल गया, तैंतीस तैंतीस वाट। अब इस तैंतीस तैंतीस वाट को जो मान हमारा मिला है उसमें हम एक सौ इकसठ का जो मान हमने निकाला है इसमें हम डिवाइडेशन कर देंगे तो भैया तैंतीस तैंतीस वाट को एक सौ इकसठ में भाग दीजिए, लगभग आपको मिलेगा बीस पॉइंट चार के आसपास। देखो भैया लग गया, थोड़ा सा सवाल घुमाने वाला था, लेवल का सवाल था, इसलिए थोड़ा सा आपको समझ में भी नहीं आया होगा कि कैसे हो गया, लेकिन ये लगाने का तरीका यही है, P बराबर B into I cos phi. उसके बाद हमने क्या किया, वोल्टेज और पावर फैक्टर का मान गुणा किया, हमको एक सौ इकसठ मिला। फिर साठ परसेंट जो एफिशिएंसी का मान था हमने दो किलो वाट का था तो दो हज़ार बटा सिक्सटी लिखा। फिर उसके बाद हमने उसको डिवाइडेशन किया तो thirty three point three three हमको मिला। चूंकि ये परसेंटेज में था तो हमने इसको बदला कि भैया इसको क्या करते हैं कि भाई इसको कम किया जाए तो तैंतीस तैंतीस वाट मिला, यानी तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस वाट मिला। अब इस तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस वाट को हमने क्या किया कि भैया हमारा जो मान था इस पावर वाले के मान जो हमारा तैंतीस वाला था उसमें हमने क्या किया कि जो हमने मान निकाला था यहाँ पर कहा था एक सौ इकसठ वाला जो हमने मान निकाला था इसमें हमने डिवाइडेशन कर दिया और हमको मान मिल गया कितना, बीस पॉइंट चार मिल गया। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप। हाँ हाँ थर्टी थ्री पॉइंट थ्री, ठीक है ठीक है, समझ गए होंगे, आ गया। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। देखो भैया ये बिहार के लिए है, आपके लिए एक बेहतरीन मौका है। मैं तो कहूँगा कि भैया आपके लिए एक बेहतरीन सपना है, इससे सस्ता कहीं भी नहीं मिलने वाला है। पूरा का पूरा का बैच आपके सामने है और कल से सोमवार से आपकी क्लासेस लगातार जो भी आपके हैं, रीजनिंग की क्लास है, इंग्लिश की क्लास है और जीके जीएस है, उसके अलावा मैं जो टेक्निकल है, ये सब की क्लासेस आपको आपको देखा आपने देखा भी होगा कि शेड्यूल वाइज शेड्यूल लग चुकी हुई है क्लास। और कल से हम पूरी तरह से मंथन करने आए हैं छब्बीस सौ दस के लिए। तो भैया अगर आप में से भी कुछ बच्चे, अगर आपको लगता है, मैं ऐसा मत सोचना कि सर जी ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपको अगर लगता है कि हमको एप्लीकेशन में जुड़ना चाहिए तो भैया आप उन उन विद्यार्थियों को बता रहा हूँ, और जिसको लग रहा है कि नहीं हम यहीं से काम चला लेंगे गुरुजी, तो भैया आप यहीं से काम चलाओ। लेकिन जिसको लग रहा है कि नहीं गुरुजी हमको जुड़ना चाहिए एप्लीकेशन पे, क्योंकि हमको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमको थ्योरी जरूर पढ़ना है, तो भैया आप थ्योरी के लिए आप जाइए गूगल के पास जाइए, या तो फिर अगर आपने अड्डा का एप्लीकेशन डाउनलोड किया है तो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन नोट कर लीजिए, इसको आप डाउनलोड करिए और इसको सर्च करिए। जैसे ही सर्च करते हैं होम पेज, पहला पेज जैसे आप आता है उस पर जाइए, आपके सामने ऐसा कॉलम बनकर आएगा और आल कोर्स के पास पहुंचिए। और आल कोर्स में जैसे ही आप पहुंचते हैं मेरे प्यारे साथियों, तो भैया आपको जाना पड़ेगा कहाँ पर जाना पड़ेगा, ए जे एग्जाम पे। और ए जे एग्जाम में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के पास पहुंचिए और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग देखो भैया यहीं पर लगा हुआ है आईटीआई, और आईटीआई में देखो भैया आरआरबी का बैच है, नौ सौ निन्यानवे रुपये में है। टारगेट यानी कि जो फाउंडेशन बैच है, तो अभी तो कोई बच्चा फाउंडेशन लेगा नहीं क्योंकि सामने बिहार का लगा हुआ है। और बिहार का देखिए भैया सात सौ निन्यानवे। जिस दिन हमने बैच को लॉन्च किया था, मंथन के नाम से सीरीज किया था, उस दिन हमने हमने बोला भी था आप लोगों से कि भाई चौबीस घंटे के लिए मैंने सस्ता करवाया है। आप में से जो भी बच्चा लेना चाहते हैं, लगभग कई बच्चों ने भरोसा जताया और लिया भी।
तो भैया अगर आप में भी, भी इच्छा है तो कोई भी दिक्कत नहीं, बहुत बड़ी राशि नहीं रखा गया, मात्र सात सौ रुपये आपकी प्राइस रखी हुई है। आप जैसे इसको कोड लेते हैं और जैसे ही इसको बाई नाउ करते हैं मेरे प्यारे साथियों, तो एक कूपन कोड जरूर लगाइएगा। क्या लगाइएगा? वाई आठ सौ पैंतीस। वाई आठ सौ पैंतीस जैसे अप्लाई करते हैं तो ये सात सौ पैंतीस रुपये होगा, सौ रुपये महंगा हो गया। अभी दो दिन पहले एक दिन जिस दिन हमने लॉन्च करवाया था उस दिन मात्र छः सौ रुपये मिल रहा था और उस दिन बहुत सारे बच्चों ने इनरोल किया। तो भैया अगर आप भी आज भी महंगा नहीं है, मात्र सात सौ पैंतीस रुपये में है, कूपन कोड जरूर लगाइएगा वाई आठ सौ पैंतीस, इसके लगाने से आपका सस्ता हो जाएगा। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है भाई? अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर करिएगा। कहना भैया एक घर है, सोलह लाइटें हैं और आठ पंखे का लोड है। भारतीय मानक संस्था के अनुसार दिए गए लोड के लिए आवश्यक सब सर्किट का न्यूनतम संख्या क्या होगी? देखो भैया ध्यान से मेरी बात को समझना। इसने कहा आपसे कि एक घर है और यहाँ पे ध्यान देना मेरे प्यारे साथियों कि सोलह लाइट है, ठीक है, और आठ पंखे हैं का लोड है भारतीय मानक संस्था के अनुसार दिए गए लोड के अनुसार। तो भैया आपको पता है कि मैक्सिमम जो हम पॉइंट देते हैं वो कितना देते हैं? जब हमारा लाइट और पंखा लगा होता है तो हम कहते हैं भैया 800 वाट देते हैं और कितना देते हैं भैया 10 पॉइंट देते हैं। और जब पावर की बात आती है तो हम कहते हैं क्या 3000 वाट देते हैं और लगभग दो पॉइंट देते हैं। यानी कि दोनों में से कोई अगर पूरा हो जाता है तो हम सब सर्किट को वहीं पर रोक देते हैं। ये पावर के लिए हो जाता है, ये लाइट और फैन के लिए हो जाता है। एग्जामिनर ने कहा कि एक घर में सोलह लाइटें हैं, आठ पंखे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सोलह और आठ, तो सोलह और आठ को ऐड करिए, सोलह प्लस आठ, सोलह और आठ कितना हो गया आपका चौबीस। अब इसको दस से डिवाइडेशन कर दीजिए तो लगभग कितना हो जाएगा दस दूना बीस और उसके बाद पॉइंट में चार, यानी टू पॉइंट फोर हो गया। अब दशमलव से ज़्यादा है तो इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं कि हम तीन पॉइंट हम लगा सकते हैं, सब सर्किट का न्यूनतम संख्या लगा सकते हैं कितना, तीन। आया कि नहीं आया समझ में? सवाल वही है, तरीका वही है, बस केवल इसने एक दो स्टेप आगे बनाकर पूछ रहा है आपसे। सवाल वही है, सब कुछ वही है। आप जानते भी हैं इसके बारे में कि भैया हमारा जो सब सर्किट होता है लाइट फैन के लिए 800 वाट होता है, तीन बस केवल तरीका अलग बता दिया। कहा उसने 16 लाइटें और आठ पंखे का लोड है भारतीय मानक संस्था के अनुसार, तो 16 प्लस आठ को ऐड करिए जितने आपको दिया गया है, तो 16 प्लस आठ ऐड करिए चौबीस हो जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि लाइट और पंखे के लिए हमारा जो पॉइंट बिंदु का मान कितना दिया है, दस पॉइंट दिया है, और हमने इसमें क्या किया मेरे प्यारे साथियों, दस से डिवाइडेशन कर दिया, लगभग टू पॉइंट फोर मिला। आप सबने कोई टू पॉइंट फोर का है नहीं क्योंकि दशमलव से ज़्यादा है, दशमलव से ज़्यादा होगा तो हम लगाएंगे तीन, कितना लगाएंगे तीन। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। एक ओवरहेड लाइन में लाइन इंसुलेटर उपयोग करने का उद्देश्य लाइव कंडक्टर को पकड़ने रखने का, रखने का क्या काम होता है? तो भैया आपको भी पता होना चाहिए, ध्यानपूर्वक अगर आप देखेंगे, इसने कहा है कि भैया <coughs> कि एक ओवरहेड लाइन में इंसुलेटर उपयोग करने का उद्देश्य लाइव कंडक्टर को पकड़े रखना, यानी लाइव मतलब जिसमें हमारा पेज यानी जो धारा प्रवाह हो रहा है, यानी जो वोल्टेज प्रवाह हो रहा है, उसके बारे में ये जानना चाहता है एग्जामिनर आपसे, ठीक है। कब तक क्लास चलेगा सर? अब वाईटी गेमर साहब जी जब तक ये खत्म ना हो जाए, जब तक ये खत्म ना हो जाए, है ना। हाँ पचास क्वेश्चन आपके हैं, हम लोग पच्चीस कर चुके हैं, और कितना टाइम हो गया है, एक घंटा हो गया है। हालांकि ये अगर हम पढ़ाते तो जल्दी हो जाता, लेकिन आपको समझाना है, क्योंकि आप अगर इस चीज़ को अभी आपको समझा दूंगा, लेकिन जब आप एक बार समझ जाओगे तो फिर तो इसको उड़ा दोगे, तुरंत देखते उड़ा दोगे, हैं। चलो आ जाओ। तो एक ओवरहेड लाइन में इंसुलेटर का उपयोग करने का उद्देश्य लाइव कंडक्टर क्या होता है भैया, तो कंडक्टर से पोल तक करंट के रिसाव को रोकने का काम करता है। तो भैया ऑप्शन नंबर ये हो गया, जो लीकेज होता है उसको रोकने का काम करता है। कहाँ लिखा है? हाँ ठीक है ठीक है, leakage of the current from the conductor to pole, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। किसी सर्किट ब्रेकर पर किए गए शॉर्ट सर्किट जांच में सिंगल फ्रीक्वेंसी ट्रांसिएंट में निम्नलिखित रीडिंग प्राप्त होता है। कौन कौन? पहला दिया उसने कि पीक रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज तक पहुंचने का समय 40 पीको नहीं होगा, ये माइक्रो कर लो आप, 40 माइक्रो सेकेंड। और दूसरा लिखा है पीक रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज 150 केवीए है, सर्किट के दोलन की प्राकृतिक प्राकृतिक पूछा इसने, तो प्राकृतिक आवृत्ति जो फ्रीक्वेंसी होती है यानी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है वो सप्लाई फ्रीक्वेंसी की क्या होती है, आधी होती है। इसको जानते रहिएगा, यानी कि जो हमारी सप्लाई फ्रीक्वेंसी होगी उसकी क्या होती है भैया, सप्लाई फ्रीक्वेंसी की क्या होती है, आधी। इसको जरा सा ध्यान से रखिएगा। बस अब आप इस मान को निकालना शुरू कर दीजिए। कैसे निकालेंगे, देखो भैया सप्लाई फ्रीक्वेंसी की आधी है तो भैया एफ बराबर क्या होता है, वन अपान टी। एफ बराबर क्या होता है, वन अपान टी, क्योंकि टाइम क्या है, टाइम पीरियड है। तो भैया देखो इसने कहा कि पहुंचने का समय, भैया जानते हो ना टाइम पीरियड जानते हो ना, वो एफ बराबर वन अपान टी होता है ना, तो वही हमने किया कि एफ बराबर वन अपान टी। अब आ जाओ इधर, टी है चालीस माइक्रो है, तो चालीस माइक्रो है, तो अब माइक्रो है तो पक्का है कि गुरुजी कि 40 गुणे 10 की पावर माइनस छः होगा। अब इस माइनस छः को ऊपर कर दो, ऊपर जाएगा तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गया, बट हमारा क्या हो जाएगा चालीस। अब इस चालीस को हम डिवाइडेशन करते हैं, जीरो जीरो से कट गया, चार दूना आठ, चार पच्चीस बीस, लगभग कितना मिलेगा आपको, पच्चीस हजार मिलेगा। कितना मिलेगा, पच्चीस हजार आपको मिल जाएगा। कितना मिलेगा आपको, पच्चीस हजार आपको मिल जाएगा। अब पच्चीस हजार हर्ट्ज कितना मिला हमको, जो कि फ्रीक्वेंसी है, तो कितना मिला आपको, पच्चीस हर्ट्ज। लेकिन अभी हमने कुछ देर पहले ही शुरुआत में बता दिया आपको क्या कि भैया जो हमारा मान होता है कौन सा, हमारी जो नेचुरल होती है फ्रीक्वेंसी वह सप्लाई फ्रीक्वेंसी की आधी होती है। बस फट से पच्चीस हजार हमने जो निकाल लिया था, तो इस पच्चीस हजार को हम क्या करेंगे, आधा करेंगे। आधा करेंगे तो कितना मान मिलेगा आपको, साढ़े बारह, बारह पॉइंट फाइव किलो हर्ट्ज। लो भैया लग गया, कितना लग गया, डी वाला।
लग गया सवाल? बिल्कुल लग गया गुरुजी, लेकिन बस वही तरीका अगर नहीं मालूम होगा तो हम नहीं लगा पाएंगे, ठीक है, तरीका नहीं मालूम होगा तो हम नहीं नहीं लगा पाएंगे। एक उच्च दबाव मरकरी वेपर लैंप का प्रदीपन दक्षता कितनी होती है? तो भैया जो हमारा उच्च दबाव का मरकरी वेपर लैंप होता है उसका जो मार्केट में जो मिलता है लगभग ये अगर मैं बात करूं तो 40 से ऊपर का ही होता है। तो 40 से ऊपर वाला ऑप्शन केवल मैं मैं देख रहा हूं कि 44 वाला है तो यही कर देते हैं भैया, 44 से लेकर सत्तावन ल्यूमन प्रति वाट तक होता है, ठीक है। और सर वायरमैन वाले फॉर्म भर सकते हैं बताएं प्लीज। नहीं देखिए वायरमैन को तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन Electrician और साथ साथ में इलेक्ट्रिकल वाले जो हमारे सीओई वाले बच्चे हैं, कई बच्चे हैं ऐसे जो इलेक्ट्रिकल वाले हैं, वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि 2018 वाले में इलेक्ट्रिकल सीओई वाले बच्चों का हुआ था, क्योंकि वह उसके समकक्ष है, बराबर है, ठीक है। हाँ, तो अगर आपका Electrician ट्रेड और इलेक्ट्रिकल है तो आप भर सकते हैं, हालांकि उसमें इलेक्ट्रिकल का ऑप्शन नहीं दिया, लेकिन आप भर सकते हो। एक छः सौ वोल्ट पचास हर्ट्ज तीन फेज टर्बो अल्टरनेटर में स्टैंडर्ड वाइंडिंग फैक्टर 0.95 है। यदि फ्लक्स प्रति पोल 1.25 वेबर है तो स्टैंडर्ड वाइंडिंग के प्रति फेज टर्न संख्या गणना करें। यदि मान लेंगे तीन का वर्गमूल वन पॉइंट से, अच्छा वर्गमूल करने में तीन, देखो ध्यान से एग्जामिनर आपसे कह रहा है, आपसे ध्यान से मेरी बात तो समझना, क्या कह रहा है अल्टरनेटर, क्या कह रहा है अल्टरनेटर, और अल्टरनेटर का समीकरण क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर एक चीज भी लिख दिया क्या, मान लें कि तीन वर्ग का वर्गमूल है, ठीक है, तीन का वर्गमूल, अब ये वर्गमूल मतलब समझ रहे हैं, ये करड़ी में तीन की बात कर रहा है, और करड़ी में तीन का मतलब जब ये तीन फेज की बात आती है तब, अब तीन फेज में जैसे तीन फेज टर्बो अल्टरनेटर की बात आती है तो हम क्या लिखते हैं करड़ी में तीन, और उसका ईएमएफ समीकरण क्या होता है, अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो ईएमएफ समीकरण जो हमारा होता है मेरे प्यारे साथियों जनरेटर में, आपने पढ़ा भी होगा जनरेटर करो अल्टरनेटर में ई बराबर क्या लिखते हैं चार दशमलव चार चार, क्या लिखते हैं चार दशमलव चार चार गुणे फ्लक्स, फिर उसके बाद क्या लिखते हैं गुणे फ्रीक्वेंसी, फिर क्या लिखते हैं भैया उसके बाद हम लिखते हैं टी यानी कि थिकनेस, और उसके बाद पिच फैक्टर यानी केपी, है ना, केपी केसी सब कुछ लिखते आ जाते हैं ना, वही चीज तो हमने लिखा। अब यहाँ पर कुछ नहीं कहा इसने, जो जो मान इसने कहा है, जितना मान कहा सबका मान को रख दीजिए। आइए चार दशमलव चार चार, अब सुनो मेरी बात, चूंकि ये तीन फेज का है तो आगे आप क्या करेंगे करड़ी में तीन से गुणा कर देंगे इसी के पास, तो चार दशमलव चार चार, चार दशमलव चार चार, देखो हम रख रहे हैं आपके सामने, गुणे फ्लक्स का मान कितना दिया भैया मेरे प्यारे, तो एक दशमलव दो वेबर लिखा है तो एक दशमलव दो वेबर कर दो, गुणे फ्रीक्वेंसी का मान कितना दिखा है, फ्रीक्वेंसी का मान लिखा है पचास, तो पचास रख दो, थिकनेस दिया नहीं तो कोई मतलब नहीं है, फैक्टर का मान दिया भी है तो गुणा कर दो भैया जीरो पॉइंट नाइन फाइव फाइव का। अब इसका गुणा करो, सबका मान का गुणा करो। अब करड़ी में तीन का मान यहाँ पर खुद देखो, मान लें कि करड़ी में तीन का वर्गमूल एक दशमलव सात तीन दो, इसका मतलब कि करड़ी में तीन का मान एग्जामिनर ने ऑलरेडी पहले से ही लिखवा दिया है कि भाई आप इसको मान को रख लीजिए, ठीक है।
अब कड़ी में तीन कहाँ से आया, तो कड़ी में तीन इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा तीन फेज टर्बो अल्टरनेटर। तो बस इधर आ जाओ श्रीमान जी, एक दशमलव सात तीन दो गुणे चार दशमलव चार चार गुणे एक दशमलव दो गुणे पचास गुणे जीरो पॉइंट नाइन फाइव फाइव, सबका गुणा कर डालो, सबका गुणा कर डालो मेरे प्यारे साथियों। तो सबका गुणा करने के बाद आपको मिलेगा, जो संख्या मिलेगी वो मिलेगी चार सौ चालीस पॉइंट सिक्स फोर। कितना मिलेगी, चार सौ चालीस पॉइंट सिक्स फोर मिलेगी। अब इस चार सौ चालीस पॉइंट सिक्स फोर ई एम एफ में ये जो मान हमारा है छियासठ सौ वोल्टेज का, इसमें हम भाग दे देंगे चार सौ चालीस पॉइंट सिक्स फोर का, और जब इसका मान निकालेंगे <coughs> तो लगभग मान मिलेगा आपको चौदह दशमलव नौ सात के आसपास। अब देखो भैया चौदह दशमलव नौ सात का कोई ऑप्शन तो है नहीं, तो चौदह दशमलव नौ सात यानी नब्बे के आसपास, यानी कि nine point nine point seven nine point eight, तो इसको हम कितना मानेंगे, पंद्रह। लग गया, आया नहीं समझ में? सर कल लखनऊ आ रहे हैं यूपीपीसीएल वैकेंसी रिलीज करवाने के लिए। अरे वाह क्या बात है, बहुत धन्यवाद। हाँ हाँ कैलकुलेटर नहीं है। हाँ कुछ रोटी कहाँ पर ढकसाय क्लस जयपुर से है, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है। चलो भैया आगे आ जाइए। निम्नलिखित में से कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चुने। चुनो भैया। लैप वाइंडिंग जो होती है उच्च करंट रेटिंग वाले डीसी जनरेटर के लिए करते हैं, ये बात सही है। वेब वाइंडिंग जो होता है निम्न करंट के लिए करते हैं और उच्च वोल्टेज के लिए ये भी सही है, तो दोनों सही है। इसमें हम क्या बोले आगे, दोनों सही है। ये लैप और वेब वाइंडिंग और एसी और डीसी वाइंडिंग हमने पढ़ाया हुआ है। अब आप देखो खुद एसी डीसी वाइंडिंग का जो चैप्टर मैंने पढ़ाया है और सबके जितने भी क्वेश्चन अब तक आए हुए हैं पेपर में, हमने पेपर तब नहीं देखा था, आप पेपर को देख रहा हूँ क्योंकि भैया आपको जरूरी है, क्योंकि कुछ बच्चों का आया था कि सर जी एक बार पेपर को अगर करवा देते तो बड़ा अच्छा लगता। हमने कहा लो भैया पेपर को करवा देता हूँ, उससे हमको भी पता चल जाएगा कि भाई किस लेवल का सवाल आ रहा है। घरेलू मिक्सर में किस प्रकार का विद्युत मोटर प्रयोग करते हैं भैया, तो घरेलू मिक्सर में आपको पता होना चाहिए कि हमेशा याद रखिए यूनिवर्सल मोटर होता है जिसकी स्पीड होती है, जिसका टार्क मैक्सिमम होता है लगभग साढ़े चार सौ होता है और इसकी स्पीड तीन हज़ार आरपीएम से अधिक होती है, लगभग अट्ठारह हज़ार या फिर बीस हज़ार तक भी देता है। ठीक है, हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रिक वेल में किस प्रकार का चुंबक का इस्तेमाल करते हैं, ये अच्छा सवाल है भैया। इलेक्ट्रिक जो वेल होता है, which type the magnet use and the electric well, तो रेयर अर्थ मैग्नेट करते हैं, परमानेंट करते हैं, कार्बन करते हैं या इलेक्ट्रो मैग्नेट करते हैं। ये तो भैया आप भी इसका उत्तर दे सकते हैं कि इलेक्ट्रिक वेल में जब भी हम करेंगे तो परमानेंट तो करेंगे नहीं, तो भैया हमारा कौन सा होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होगा, क्योंकि आपको पता है कि इलेक्ट्रिक वेल वेल है, जब उसमें विद्युत होगी तभी तो हम चालू होगा। <laughs> तो भैया हमारा क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट हो जाएगा। एक मिनट एक मिनट रुक जाओ भैया, मत गिरो गिरो मत। चलो भैया आगे आते हैं।
ये अच्छा सवाल है। पार्क जो होता है जहाँ पर हम घूमने जाते हैं, आप अपने साथ दोस्तों के साथ, दोस्ती के साथ जहाँ भी जाते हैं, तो पार्क से खुले स्थानों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त लाइटिंग की कौन सी जो ऊर्ध्वाधर रूप में काम करने के काम करता है। अब बच्चा देखेगा तो कर देगा गुरुजी, कहा गुरुजी पार्क है तो पार्क में तो सोडियम वेपर लगता है, मार देगा। लेकिन बच्चा ध्यान से अगर पढ़ेगा, जो बच्चा होशो हवास में होगा, कहेगा यार गुरुजी ऊर्ध्वाधर लिखा इसने, ऊर्ध्वाधर मतलब होता है वर्टिकल, और वर्टिकल के लिए तो हमारा जो होता है वो होता है कौन सा, मरकरी वेपर लैंप होता है, तो हमारा कौन सा हो जाएगा, मरकरी हो जाएगा। और सोडियम वेपर जो होता है ये भैया हॉरिजॉन्टल होता है, इसको हम हॉरिजॉन्टल लगाते हैं, हॉरिजॉन्टल लगाते हैं, हॉरिजॉन्टल लगाते हैं मेरे प्यारे साथियों। तो भैया ये नहीं होगा, क्योंकि हमको यहाँ पर हमारा उत्तर जो होगा वो क्या होगा, मरकरी वेपर लैंप हो जाएगा। ठीक है, इसका ध्यान दीजिएगा, झटके में ना आइएगा, गलती ना करिएगा मेरे प्यारे प्यारे साथियों। ठीक है, हाँ चलो, स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर के स्टेटर में दो वाइंडिंग होती है, जिन्हें रनिंग वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग कहा जाता है। स्टार्टिंग वाइंडिंग कहता हूँ। स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर ये आपका सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, और सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में आपका सबसे पहले आपका आता है स्प्लिट फेज, और स्प्लिट फेज करते हैं भैया एक फेज को दो फेज में बदलने के लिए, यानी कि एक फेज होता है, यानी कि जो पल्सेटिंग होती है, यानी कि उसको सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए कि भैया स्टार्ट हो जाओ आप बढ़िया तरीके से, स्मूथ तरीके से चलो। तो इसमें दो चीज़ें बनती है, एक बनती है रनिंग, रनिंग को बोलते हैं मेन वाइंडिंग, और एक होती है स्टार्टिंग, स्टार्टिंग को बोलते हैं ऑक्सिलरी वाइंडिंग या फिर बोलते हैं उसको सहायक वाइंडिंग। अब वही एग्जामिनर आपसे जानना चाहता है कि भैया उसका प्रतिरोध का मान और इंडक्टेंस का मान किसमें ज़्यादा होता है। अब जो बच्चा काफ़ी दिन से पढ़ा होगा, फाउंडेशन बैच पढ़ा होगा, तो वो तो वो उड़ा देगा इसको देखते ही। और इसी टाइप का सवाल पूछा इसने कि भाई स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर में दो वाइंडिंग होती है, जिन्हें रनिंग वाइंडिंग, रनिंग मतलब मेन वाइंडिंग, और मेन वाइंडिंग का मतलब आपको पता होना चाहिए कि जब रनिंग वाइंडिंग यानी मेन वाइंडिंग होगा तो उसका प्रतिरोध का मान क्या होगा भैया, कम होगा। तो भैया हमारा क्या हो जाएगा उत्तर, अरे एक मिनट, जिन्हें रनिंग रनिंग वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग को कहा जाता है, अच्छा ठीक है, रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग कहा जाता है। स्प्लिट वाइंडिंग में दो वाइंडिंग होती है जिन्हें रनिंग वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग कहा जाता है। स्टार्टिंग वाइंडिंग, अच्छा स्टार्टिंग वाइंडिंग पूछा है तो देखो भैया <coughs> हमने भी कहा ना कि अगर सवाल पूरा नहीं पड़ेगा तो गलती हो जाएगी। तो देखो स्टार्टिंग वाइंडिंग पूछा है तो पक्का है कि स्टार्टिंग वाइंडिंग में जो प्रतिरोध का मान क्या होता है, ज़्यादा होता है। और जब प्रतिरोध का मान ज़्यादा होगा यानी आर का मान जब ज़्यादा होगा तो हमारा जो इंडक्टेंस है यानी एक्स का मान क्या होगा, कम होगा। तो कौन सा उत्तर होगा, देखो भैया ये वाला, ये वाला उच्च प्रतिरोध और आपका क्या हो जाएगा, कम प्रतिरोध होगा। अगर यही सवाल आपसे पूछता, यहीं पर आगे पूछता कि जो रनिंग वाइंडिंग है इसमें जरा बताइए, तो रनिंग वाइंडिंग में ठीक इसका अपोजिट हो जाता, प्रतिरोध का मान कम हो जाता और जो इंडक्टेंस का मान है मेरे प्यारे साथियों इसका मान क्या हो जाता, ज़्यादा हो जाता। तो फिलहाल अभी उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा किसके लिए है, ये हमारे स्टार्टिंग वाइंडिंग यानी सहायक वाइंडिंग या ऑक्सिलरी वाइंडिंग के लिए ये हमारा उत्तर है। और ये हमारा जो उत्तर है मेरे प्यारे साथियों ये मेन वाइंडिंग के लिए है, जो हमारे जिसपे लास्ट में यानी कि जब स्टार्टिंग होने के बाद मेन वाइंडिंग पे ही हमारा मोटर चलता है। ठीक है भैया, चलो आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे, इसमें कोई शक नहीं। आ जाओ भैया, अगला सवाल कर रहा बेटा आपसे कि एक ठोस ईंधन के कैलोरीजन कैलोरीफिक मान किसमें व्यक्त करते हैं? तो भैया आपको पूछ रहा है सीधे कि भैया जो हमारा ठोस ईंधन होता है वो किसमें हम मापते हैं, वो किस मान में मापते हैं? तो श्री मान बताइए आपका क्या होगा। एक्चुअली ये होता है किलो कैलोरी और किलो प्रति ग्राम में होता है। किसमें होता है? अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो एक्चुअली ये मापते हैं किलो कैलोरी, या फिर अगर मैं बात करूँ तो किलोग्राम में मापते हैं। किसमें मापते हैं? किलो कैलोरी या फिर किलोग्राम में मापते हैं। लेकिन एग्जामिनर ने ऐसा कुछ दिया नहीं है, तो यहाँ पर कैलोरी प्रति ग्राम दिया है, तो भैया हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है भैया, क्या कर रहे हो यार, एक बार शेयर करो यार। इतना मेहनत से आपके साथ बीच में आए हैं, ऊर्जा लेकर आए हैं, छुट्टी के दिन भी आपके बीच में आए हैं, इसलिए आए हैं क्योंकि हमारी आपकी इसमें बहुत सख्त ज़रूरत है, है ना, हमारी आपकी इसमें सख्त ज़रूरत है, और अगर अभी नहीं तो कभी नहीं। क्या मतलब है, जब आपका इस समय भी एग्जाम लगा हुआ है, वैकेंसी भी आपको पता चल चुकी है, अपना डॉक्यूमेंट वगैरह बना कर आप रेडी रखे रहिए ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत ना आए, कोई असुविधा ना आए। ठीक है, चलो भैया, 1100 वोल्ट वर्किंग वोल्टेज तक की एप्लीकेशन के लिए पीवीसी केबल्स ये भी स्टैंडर्ड डाटा के अंतर्गत आता है मेरे प्यारे साथियों, और ये आता है आपका उन्नीस सौ बानवे। मुझे इतना पता है कि भैया ये उन्नीस सौ बानवे में आता है, और हम नहीं उन्नीस सौ बानवे नहीं उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में तो ऑप्शन दिया ही नहीं इसने, हाँ दिया तो है, दिया तो है, यहाँ पर दिया है I S S six nine four उन्नीस सौ नब्बे, ये रहा। ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे और सिक्सटी उन्नीस सौ उन्यासी में आता है। तो भैया ये भी अब देखो चार क्वेश्चन हमने पहले बता दिया था, चार क्वेश्चन ऐसे थे जो स्टैंडर्ड डाटा के हैं, जो आपके स्वयं के दिमाग, और जानते हैं ये पेपर इतना हार्ड क्यों है, क्योंकि इन्होंने निगेटिव मार्किंग नहीं दिया है। अगर निगेटिव मार्किंग देते ना तो शायद में भी इतना हार्ड पेपर नहीं आता। वो जानकर चूंकि निगेटिव मार्किंग है नहीं, बच्चा को देते हैं। चलो भैया आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों। यदि कुल उपलब्ध बिजली उत्पादन आउटपुट से मांग की पूर्ति नहीं होती है तो उत्पादन और मांग के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए कौन सा उपाय किया जाता है, बताओ भैया। लोड सेटिंग करते हैं क्या? उसके अगर मैं बात करूँ अगर आपसे, हाँ तो लोड सेटिंग ही करते हैं, ठीक है, लोड सेटिंग ही करते हैं। यदि कुल उपलब्ध बिजली उत्पादन आउटपुट से मांग की पूर्ति नहीं होती है तो उत्पादन और मांग के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए, हाँ ठीक है, लोड सेटिंग करते हैं। क्या करते हैं? लोड सेटिंग करते हैं। आगे बढ़ते हैं। यदि छह पोल इंडक्शन मोटर के स्टेटर की आपूर्ति की आवृत्ति पचास हर्ट्ज है और रोटर की आवृत्ति दो हर्ट्ज है, तो स्लिप का प्रतिशतता ज्ञात करना, क्या करना है? स्लिप का प्रतिशतता ज्ञात करना है। अरे मेरे प्यारे मेरे शेरों, एफ आर बराबर एस इंटू एफ रखो, स्लिप का मान पूछा है, रोटर फ्रिक्वेंसी का मान कितना दिया है, फिफ्टी हर्ट्ज दिया है, फिफ्टी हर्ट्ज दिया है ना, तो फिफ्टी हर्ट्ज करो, और आवृत्ति कितना दिया है, दो हर्ट्ज दिया है, ठीक है, तो एफ आर स्लिप, ठीक है, एफ आर फिफ्टी और दो हर्ट्ज दिया ना, एक मिनट करो, ठीक है, स्लिप पूछा है, एफ आर बराबर एस इंटू एफ। इससे और सात तरीके बताता हूँ, अगर इससे समझ में नहीं आता सुनो मेरी बात को, <clears throat> इससे भी और सरल तरीका बताने का प्रयास करता हूँ। इसने कहा भैया छह पोल इंडक्शन मोटर के स्टेटर का आवृत्ति की आवृत्ति पचास हर्ट्ज है और रोटर की आवृत्ति दो हर्ट्ज है, तो स्लिप का प्रतिशत ज्ञात करना है, प्रतिशत में ज्ञात करना है, हंड्रेड पर करना है, तो कोई दिक्कत नहीं। देखो भैया कुछ मत करो, जब ऐसा सवाल दिखे तो दो हर्ट्ज है जो पूछा है, दो हर्ट्ज को लिखो, पचास हर्ट्ज लिखा नीचे लिखो, और सीधे यहाँ पर गुणा करो सौ से। अब कर लो, लो कर लो भैया, पाँच दूना दस, दो दूना चार, चार प्रतिशत होगा, चार प्रतिशत होगा।
मजा आया कि नहीं मजा आया? मजा आया तो लाइक जरूर करिएगा, सेशन को शेयर भी करिएगा और भी मित्रों तक, ठीक है। तो यदि छह पॉइंट मीटर में स्टेटर की आवृत्ति है, अगर स्लिप पूछता है प्रशस्ता में तो ऐसे ही करो, जितना उसने पूछा दो हर्ट्ज का दो हर्ट्ज को ऊपर रखो, पचास हर्ट्ज को नीचे रखो और गुणे सौ को करो, गुणा डिवाइडेशन करो और भैया आपका उत्तर मिल जाएगा। अगला सवाल कर बेटा आपसे कि एक डीजल पावर स्टेशन के प्रतिदिन का डीजल खपत सौ एक हज़ार किलोग्राम है और प्रतिदिन पाँच हज़ार किलोवाट यूनिट उत्पादन की जाती है, विशिष्ट डीजल की क्या होती है खपत बताने का प्रयास करिए। बस कुछ मत करो मेरे प्यारे साथियों, जिसने इसने दिया है एक हज़ार किलोग्राम और पाँच हज़ार किलोवाट का, इसको डिवाइडेशन कर दो, आपको मिल जाएगा उत्तर। देखो भैया कैसे करेंगे, एक हज़ार दिया इसने, ठीक है गुरुजी, फिर क्या लिखा है पाँच हज़ार लिखा है, पाँच हज़ार कर दो, जीरो जीरो से कटेगा, जीरो जीरो से कट गया तो पाँच कम जीरो पॉइंट टू किलोग्राम आएगा। ये सवाल ऐसे हैं जो आपको सीधे उत्तर दे देना होता है, आपको कुछ भी सोचने समझने की जरूरत नहीं होती है। परमाणु ऊर्जा की विद्युत इकाई क्या होती है भैया? तो भैया परमाणु ऊर्जा की जो विद्युत इकाई होती है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। लो भैया लग गया मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, लिख लीजिएगा इसको पूरा नाम mega electron volt, mega electron volt होता है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। इकतालीस नंबर, विभिन्न प्रकार की प्रक्रिया नियंत्रण के लिए अलग अलग मशीनों और यंत्र रचनाओं को मोशन फीड करने हेतु विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा, अब देखो ध्यान से, विद्युत ऊर्जा को यानी कि अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को, इसको इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को अगर मैं बात करूं सीधा सीधा, तो भैया इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें, मैकेनिकल में। और आपको पता होता है कि मैकेनिकल में जो हमारा कन्वर्ट करने का काम करता है वो कौन सा करता है, युक्ति। तो भैया आपको पता होना चाहिए कि ये जो युक्ति बनती है, जो मशीन हमारी बनती है, आप खुद सोचो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी से यहाँ से यहाँ तक कि इसको कन्वर्ट करने के दे रहा है, तो वो कौन सा करता है, मोटर। कौन सा करता है, मोटर। और मोटर का तो ऑप्शन में है ही नहीं, मोटर का तो ऑप्शन में है ही नहीं, क्योंकि खुद देखो आप इलेक्ट्रिक ड्राइव लिखा और इसी मोटर को हम भैया ये आता है कि इसमें इलेक्ट्रिक ड्राइव में, तो उत्तर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक ड्राइव हो जाएगा। ये नहीं जल्दीबाजी में कि भैया इलेक्ट्रिकल जनरेटर मार देना, आता हुआ सवाल भी गलत हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। स्टार्टर का कोई काम ही नहीं होता है, कंट्रोलर का कोई काम ही नहीं, क्योंकि स्टार्टर जो होता है वह स्टार्टिंग जो धारा होता है उसको कम करने का काम करता है, तो भैया स्टार्टर का कोई रोल ही नहीं है। इलेक्ट्रिक ड्राइव, क्योंकि मोटर किसमें आता है, इलेक्ट्रिक ड्राइव में आता है, और इसको आप कर दीजिएगा क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है उसको मैकेनिकल एनर्जी बदलने का वाला काम करता है कौन सा, मोटर करता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको बिल्कुल समझ में आ रहा है। शादी में बुलाए नहीं, अरे भैया क्या करूँ, शादी से अच्छा है कि सिलेक्शन लो, नौकरी लो, वो जरूरी है। शादी तो एक समाज के लिए जरूरी है, एक समय के बाद आपकी भी जरूरी है, ठीक है, हाँ, लेकिन अगर कुछ लायक नहीं बनोगे तो शादी भी नहीं होगी, ठीक है, ऐसे ही घूमोगे। ठीक भैया, गुरुजी शादी कर लिए, हम लोगों को कम से कम मिठाई भी खिला देते। भैया देखो आ, मैं तो सबसे अच्छी अगर मैं बताऊं आपको, मैं तो चाहता हूं कि इस शादी के मौके पे लगभग मेरा टारगेट है कि 500 प्लस 500 प्लस बच्चों का सिलेक्शन इस संस्था के माध्यम से, यानी हमारे माध्यम से हमारे जितने भी बच्चे पढ़े हो कम से कम 500 प्लस बच्चों का सिलेक्शन होगा। और मैं पूरी शिद्दत के साथ मेहनत भी करूंगा, इसमें कोई शक नहीं है। कल से आपकी क्लासेज जो एप्लीकेशन में जो बच्चे पुराने बच्चे जो फाउंडेशन बैच लिए थे उनकी क्लास कल से क्लास स्टार्ट हो जाएगी। जो बच्चा नया है, जो नए बच्चे हैं, जो ये नए बैच बैच से जुड़ेंगे, इनकी क्लासेस चौदह तारीख से स्टार्ट हो जाएगी। और सबसे पहले मैं यही पढ़ाना शुरू करूंगा, उसके बाद दो चार दिनों के बाद से आपको सारी क्लासेस प्रॉपर तौर से मिलना शुरू हो जाएंगी। बुक के बारे में क्लास के एंड में बताऊंगा सभी को। अच्छा भैया बता दो, मुझे भी बता दो भैया, मैं भी ले लूँ भैया। दिव्या बताओ, बताओ भाई दिव्या। चलो, ट्रांसमिशन लाइन में निम्न से कौन सा सुरक्षा उपकरण के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो भैया बता दो आपको, ट्रांसमिशन लाइन में कौन सा सुरक्षा उपकरण करते हैं? Solid state relay, lightning arrester, line insulator, voltage regulator. अच्छा सवाल है, कौन सा करेंगे? तो भैया लाइटनिंग अरेस्टर होता है क्या, कहीं पर है क्या, इसमें दिया तो है गुरुजी, ठीक है ठीक है ठीक है। तो ट्रांसमिशन लाइन में कौन सा सुरक्षा उपकरण के लिए प्रयोग करते हैं? तो लाइटनिंग अरेस्टर करते हैं, ठीक है, लाइटनिंग अरेस्टर लगाया जाता है। आपको पता होता है कि ये क्या करता है, तड़ित चालक यानी आकाशीय बिजली से सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। जब ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन की लंबाई 150 किलोमीटर अधिक है और लाइन वोल्टेज 100 केवी से अधिक है तो इसे किस रूप में जाना जाता है? तो भैया देखो, आपने पढ़ा भी होगा रिम। तो भैया अलग अलग रिले होते हैं और उस रिले में हमारी जो छोटी लाइन होती है, एक मध्यम लाइन होती है। अब इस देखो ध्यान से, इसने कहा क्या कि 150 किलोमीटर से अधिक है, तो 150 किलोमीटर से अधिक है छोटी लाइन के लिए तो 80 होती है, मध्यम लाइन के लिए अगर मैं बात करूँ अगर आपसे तो 80 किलोमीटर से लेकर 150 होती है। अब 150 से अधिक कहा है, वही आप समझ जाओ कि कौन हो सकती है, है ना। सर जी प्रणाम, शादी के बाद बताइए भैया, आयुष वर्मा जी आ गए, खतरनाक आदमी है आयुष वर्मा जी। तो कौन सा होगा भैया आपका? बहुत छोटी ट्रांसमिशन लाइन होगी, लंबी ट्रांसमिशन लाइन होगी, छोटी ट्रांसमिशन लाइन होगी, मध्यम। तो भैया क्या हो जाएगी, लंबी हो जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है। आप लोग बहुत तेज तर्राक है। अगर छोटी की ट्रांसमिशन की बात करती तो हमारा क्या हो जाता भैया, वहां पर हमने एक बताया था कि रिम क्या होता है, रिम। तो बड़ी लाइन के लिए मोहो और ये इंडक्टेंस रिले और हमारा रिएक्टेंस रिले, ये रिले लगते हैं। ये छोटी लाइन के लिए लगती है, ये मध्यम लाइन के लिए लगती है, ये आपका आ, बड़ी लाइन के लिए लगती है। तो जब हम लोग एप्लीकेशन पढ़ेंगे ट्रांसमिशन को बेहतरीन तरीके से, और जैसा जैसा आपका डिमांड होगा, अगर आप कहेंगे उसी हिसाब से आप पढ़ाएंगे जो चैप्टर पढ़ना चाहते हैं सबसे पहले, ठीक है। और वादा है आपका कि जब तक फॉर्म भरा जाएगा तब तक आपका 80% डाटा मैं कंप्लीट करवा दूंगा। उसके बाद केवल और केवल हम लोग रिवीजन करेंगे शानदार तरीके से, अगर आप लोगों का पूरा अगर सहयोग रहेगा तो, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ बताता हूँ, जो भी बच्चा एप्लीकेशन पे जो भी बच्चा इनरोल करेगा, मैं पहले ही आपको बता देता हूँ कि पूरी की पूरी सब्जेक्ट आपको हिंदी में ही मिलेगा और इंग्लिश में भी मिलेगा, ऐसा नहीं है। लेकिन बाद में कोई बच्चा ये ना कहे एप्लीकेशन पे आने के बाद गुरुजी हमको इंग्लिश चाहिए, तो भैया इंग्लिश, क्योंकि हमारे यूपी और बिहार के जो भी जितने भी बच्चे मैक्सिमम हमारे बच्चे हैं उनका सबका ये जो है वो मैक्सिमम टू हिंदी ही है। तो आप हिंदी के लिए आप अपनी इंग्लिश के लिए अपनी व्यवस्था कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है कि इंग्लिश में कोई नहीं पढ़ाएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है, केवल आपको हिंदी ही मिलेगा। तो 98% डाटा आपको हिंदी में मिलेगा। बाकी ऐसा नहीं है कि जैसे कुछ शब्द हैं बहुत लैंग्वेज में, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि जो मैं व्याख्या भी करता हूँ उन सब चीज़ों को ध्यान से पढ़ाता भी हूँ, तब भी आपको हिंदी में मिलता है, क्योंकि हिंदी में हम लोग ज़्यादा पढ़ेंगे, क्योंकि हम लोग हिंदी में ही पढ़े हैं और हिंदी मीडियम से ही पढ़े हैं। तो भैया हिंदी के बाद में आप परेशान ना करना मुझे एप्लीकेशन पे आने के बाद गुरुजी इंग्लिश से पढ़ाओ, तो इस चीज़ का जरा सा ध्यान देकर ही आप लोग कोर्स को परचेज करना।
ये उस ट्रांसफार्मर को क्या कहा जाता है जिसमें कॉमन लेमिनेटेड कोर पर एक से अधिक प्राइमरी या एक से अधिक सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। डिस्ट्रीब्यूशन भैया मल्टीपल करते हैं। क्या बोलते हैं बेटे प्यारे? मल्टीपल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मल्टीपल बोलते हैं। आप आराम से इसको कर लीजिए, बेहतरीन तरीके से कर लीजिए मल्टीपल, क्योंकि खुद पढ़िए एक से अधिक कहा उसने तो भैया मल्टीपल हो जाएगा। आगे आइए, उस ट्रांसफार्मर को क्या कहा जाता है जिसमें आउटपुट वोल्टेज इसके इनपुट प्राथमिक वोल्टेज से अधिक होता है। भैया आप खुद समझिए, जब कह रहा है भैया आउटपुट अधिक होगा तो अधिक होगा तो कौन सा होगा? स्टेप अप होगा। अगर कहता आउटपुट कम होगा तो स्टेप डाउन हो जाता, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। कौन सा होगा मेरे प्यारे साथियों? स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। कौन सा होगा? स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। आगे बढ़ते हैं। चलता हुआ मोटर का घूर्णन दिशा को उलट करने के लिए प्रयास को निम्नलिखित क्या कहता है भैया? आपको भी पता है कि सबसे जबरदस्त और सबसे अच्छी अगर मैं बात करूं तो प्लगिंग विधि होती है। इसी प्लगिंग को हम बोलते हैं मेरे प्यारे साथियों प्लगिंग। क्या बोलते हैं? प्लगिंग। क्या कहते हैं? प्लगिंग कहते हैं। गुड नाइट जी सर जी, नमस्ते भैया सतीश कुमार जी, स्वागत है। और मुझे दुख इस बात का है कि हमने आपको संडे के लिए क्लास लगाया और आप लोगों में से कोई भी भाई हमारे हंड्रेड प्लस बच्चे नहीं आए। इस चीज़ का मुझे थोड़ा सा दुख है। आपसे मुझे बहुत उम्मीद है और वादा है आपको कि आपके मंजिल तक ले जाने का हम कार्यक्रम भी पूरा करेंगे। और <clears throat> ये रहा भैया आपका पचास क्वेश्चन। और अभी भी अगर आप संकोच में हैं तो भैया संकोच में ना रहिए, ये यही बैच है। अगर आप जाएंगे इनरोल करना चाहते हैं तो भैया आप इनरोल कर लीजिए। <clears throat> मैं आपसे फिर एक बार दोबारा कहना चाहता हूं कि अगर जो बच्चा नया हो, अगर जुड़ना चाहता है क्लास से तो जाइए फटाफट, क्योंकि देखिए हमने आपको पचास क्वेश्चन में छियालीस, और इसमें से एक काला वाला क्वेश्चन भी था, उसमें मिलाना था, वो हमारे टाइपराइटर सर से नहीं हो रहा था। और दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो मिसिंग थे, साफ नहीं थे, जो कि पेपर ही हमको मिला था, तो इसलिए हमने उसको नहीं रखा। बाकी ये इतना काफ़ी। अगर आप पचास में से मैं कह रहा हूँ आप बयालीस कर लो, तिरालीस कर लो, इकतालीस कर लो, आपको जो इकतालीस क्वेश्चन आ रहा है वही काफ़ी है। इकतालीस वहाँ से उठाओ, पच्चीस से तीस नंबर उठाओ नॉन टेक से, सिलेक्शन लेकर जाओ, साठ प्लस करके आओ, आप नौकरी पक्का कर लो। ठीक है भैया। तो ये भैया आपका बैच है। अगर आप में से एक बार फिर बता देता हूँ कि जो बच्चा नया हो, अगर पहली बार देख रहा हो तो भैया जाना कहाँ पर भैया, गूगल पे, आपके मोबाइल में गूगल होगा, वहाँ सर्च करना अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, वहाँ पर जैसे पहुँचना, होम पेज पे पहुँचना, आल कोर्स पे जाना। आल कोर्स पे जाते ही मेरे प्यारे साथियों आपको जैसे करेंगे तो भैया आपको जाना पड़ेगा ए जे एग्जाम के पास। ए जे एग्जाम में electrical engineering I T I, I T I में देखो भैया BSPCL electrician batch है, मात्र सात सौ निन्यानवे रुपये में है। जैसे ही इसको बाई कूपन करना है तो वाई आठ सौ पैंतीस लगाओ मेरे प्यारे साथियों। जैसे इसको अप्लाई करते हैं मात्र सात सौ पैंतीस रुपये में आ जाएगा। इससे सस्ता और कहीं भी नहीं है। क्वालिटी ऑफ कंटेंट देखना ये आपके भविष्य का बात है। बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, कहाँ पढ़ना चाहिए, किस तरह से पढ़ना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। ठीक है। बाकी अगर आपको कुछ भी कोई भी दिक्कत हो, कोई भी समस्या हो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है। और हाँ, अगर आप में से कोई बच्चा जुड़ना चाहता है व्हाट्सएप पे <clears throat> तो मैं नंबर दे देता हूँ भैया आपको एक बार फिर से, आप बस केवल लिखना BSPHCL। WhatsApp पे जरूर जुड़वा रहा हूँ, लेकिन इसलिए जुड़वा रहा हूँ ताकि आपको कोई अपडेट हो, कुछ भी हो तो आपको यहाँ से मिल जाए। ठीक है। हालांकि इस पर हम आ, वो लगाते हैं एडमिन वाला, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि वो ना चाहते हुए भी अपना उल्टा पुल्टा कार्यक्रम शुरू कर देते हैं, कुछ और लिंक भेजना शुरू कर देंगे, फालतू बातें करना शुरू कर देंगे। तो आप यहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। लड़कों के लिए अलग है, लड़कियों के लिए अलग है। ठीक है।
बल्कि लड़कों का तो वेरिफिकेशन नहीं करते, लेकिन लड़कियों का वेरिफिकेशन जरूर करते हैं, उनसे जरूर बोलते हैं। अगर वो नंबर मैसेज करते भी हैं तो हम उनसे बोलते हैं भैया आप वॉइस मैसेज भेजो, आप कौन हो, कहाँ से हो, कैसे हो, उसके बाद वेरीफाई करने के बाद ही हम आपको ग्रुप में जोड़ते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम का लिंक नीचे हुआ है, आप वहाँ भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। और हाँ, इसका पीडीएफ मैं अभी आपको ग्रुप में दे दे दूंगा, आप वहाँ से भी ले लीजिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा, ठीक है। तो आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं मेरे प्यारे साथियों, मिलते हैं आप लोगों से अगले दिन। आप लोग अपना ख्याल रखना, ध्यान रखना, मस्त रहना। और कल सुबह नौ बजे क्लास है, अगर I L P की है उस वहाँ पर जुड़िए। और शाम को सात बजे, डेली शाम को सात बजे आप जुड़िए हमारे साथ। आ, लगातार हम लोग पढ़ेंगे। और कल से इंट्रोडक्शन है, कल इंट्रोडक्शन होगा, लेकिन हम क्लास भी पढ़ाएंगे, आपको जाना नहीं होगा उस दिन। इंट्रोडक्शन बताएंगे कि क्या क्या पूछा जाएगा, किस तरीके से, आपको तो खुद पता है, हम तो मुश्किल से दस मिनट बताएंगे आपको। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सर्किट ब्रेकर का, हमने आ, क्लास को उसको तैयार भी कर लिया है, सर्किट ब्रेकर का हम शुरुआत कर देंगे। और हमने पीछे की क्लास को पढ़ाया भी है। अगर आप कहेंगे उसी से आगे पढ़ाने के तो आगे पढ़ाएंगे, अगर आप कहेंगे नहीं सूरज जी फिर से शुरुआत कर दीजिए तो हम कल से फिर से शुरुआत कर देंगे। और पूरी तरह से जब तक आपका फॉर्म फिलअप होगा तब तक हम लोग लगभग चार चार चैप्टर का मैंने सोचा है कि चार से पाँच, चार से पाँच, चार से पाँच, चार से पाँच, चार से पाँच करके हर सब्जेक्ट को कवर करवाते हुए, और फिर जैसे ही पेपर खत्म होगा, जैसे ही आपने फॉर्म भरा उसके बाद तुरंत हम मॉक टेस्ट शुरू कर देंगे। एक महीने का जबरदस्त मॉक टेस्ट शुरू करेंगे, क्योंकि आपका पेपर मई या जून में उन्होंने दिया है। तो मुझे उम्मीद जहां तक लग रहा है कि मई के लास्ट या जून के पहले सप्ताह तक हो सकता है मे भी आपका चांसेस है कि पेपर हो जाए। बहुत अगर लेट होगा, डिले होगा तो जून के लास्ट, यानी मई जून में तो पेपर आपका कंफर्म हो जाएगा, ठीक है भैया। तो हाँ, पीडब्ल्यू सर आप बस एक बार बोल दो रेलवे और बीएसपी में मिट्टी से मिला देंगे। अरे नहीं भैया, मुदरवाल आपका तो सिलेक्शन हो चुका है पीसीएल टी जी टू में, तो भैया आप तो बड़े अच्छे अच्छे आदमी हो, है ना, कि फिर भी पढ़ने आप आते हो और हौसला बढ़ाने आते हो। अब आपका यही काम है कि जो भी बच्चा पढ़ता है, जो बच्चा जुड़ता है, आप उनको हौसला दो और उनको सही दिशा बताने का प्रयास करो कि भैया बहुत लोग पढ़ा रहे हैं, बस आप क्वालिटी ऑफ कंटेंट देखकर पढ़ो जो आपके पेपर में फंसे, ठीक है साथियों। मिलता हूँ आप लोगों को, सर पीडी दीजिए ना, बिल्कुल मिलेगा। मैंने बताया ना, अभी एक नंबर दिया था उस पर व्हाट्सअप करिए, वहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ में टेलीग्राम अगर नहीं ज्वाइन किया तो वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं आप लोगों से अगले दिन, तब तक के लिए राम राम। और हाँ, अभी ईद तो मैंने एक करवाया है, अगर आप लोग कहोगे तो एक आध और पेपर है मेरे पास इसका BSPCL का, मैं उसको भी हाल सॉल्व करवा दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। <clears throat>